Hello everyone, happy learning. Myself Viren Wadhwa from Panoramic Education. आज की क्लास में हम लोग पेपर थ्री के QA that is BMLRS का एक particular chapter that is chapter number 15 probability के कुछ अच्छे सवाल डिस्कस करने वाले हैं। जो भी हम क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं वो सारे के सारे मॉड्यूल में से ही लिए गए हैं। इस चैप्टर को, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को बता देता हूं, मैं ये ऐसा मान के चल रहा हूं कि आप लोगों को probablity की बेसिक फॉर्मूलाज और सारी आइडेंटिटीज याद होगी। ये प्योरली रिवीजन पर्पस के लिए वीडियो बनाई गई है। We know that कि probablity या मॉड्यूल सॉल्व करने जाएंगे तो उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस है, राइट? तो उसमें से सारे क्वेश्चंस तो अपने एट the end solve नहीं कर सकते। तो ऐसे तो कौन से कौन से क्वेश्चंस है सर जो मैं मॉड्यूल में से सॉल्व कर लूं तो मेरे सारे के सारे कंसेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। तो वो सारे क्वेश्चंस मैं यहाँ पे आज लेके आया हूँ। हम लोग वो क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, साथ ही साथ कंसेप्ट्स को भी क्लियर करते हुए चलेंगे। जहां पे भी मुझे ऐसा लगेगा कि इस कंसेप्ट को बताना जरूरी है, मैं साथ ही साथ वो कंसेप्ट बता दूंगा, ठीक है। और लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर अपने को पता हो कि लेक्चर में क्या-क्या टॉपिक्स क्लियर होने वाले हैं तो हमारे को लेक्चर देखना बहुत आसान हो जाता है। तो देखो, जो भी मैंने आपको क्वेश्चंस करवाऊंगा आज की क्लास में, बेसिकली वो पूरा probablity ही कवर कर लेगा, but most important topics like dependent and independent events, दूसरे topics like mutually exclusive events, exhaustive events and odds in favour, odds against. रही बात probablity का स्टैटिस्टिक्स के साथ रिलेशन, that is अगर आपको मीन कैलकुलेट करने को बोल दें, वेरिएंस कैलकुलेट करने को बोल दें, स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट करने को बोल दें, इसकी ट्रिक्स के साथ हम लोग यहाँ पे ट्रिक्स भी डिस्कस करेंगे कि कैसे हम जल्दी ही मीन, वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो आज की क्लास को स्टार्ट करने से पहले एक और जरूरी सूचना यह है कि नोटबुक पेन लेके बैठ जाएं। जो भी क्वेश्चंस मैं यहाँ पे करवा रहा हूं वो आप लोग सब लोग लिख लिख के मेरे साथ सॉल्व करें, क्योंकि मैथ्स पढ़ के नहीं लिख के करी जाती है। साथ ही साथ if you want आप मॉड्यूल भी लेके बैठ सकते हैं। मॉड्यूल में जो भी क्वेश्चंस मैं आप लोगों को करा रहा हूं वो आप मार्क करके जा सकते हैं फॉर your reference, ठीक है। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखेंगे। हमको बोला गया है find the probability that a four digit number comprising the digits 2 5 6 7 would be divisible by 4। देखो अब यहाँ पे दो कंसेप्ट्स हमारे क्लियर हो जाएंगे, एक कॉम्बिनेशंस साथ ही साथ परम्यूटेशंस, राइट।
और <coughs> probablity, ठीक है। बेसिक probablity का क्वेश्चन है, देखते हैं। कभी भी कोई भी probablity कैलकुलेट करने को बोला जाए तो सबसे पहला काम हमारा क्या है, टोटल probablity कैलकुलेट करना, ठीक है। टोटल probablity अगर हमें कैलकुलेट करनी है या नॉर्मली अगर आपको probablity कैलकुलेट करनी है तो आप कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो probablity का हम लोग को बेसिक फॉर्मूला हमें पता है, राइट। वो क्या होता है, देखो, favourable outcomes upon total outcomes, right. तो this is the first formula जो probablity की आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। अब हमें कभी भी probablity का कोई भी क्वेश्चन आए तो सबसे पहले टोटल आउटकम्स कैलकुलेट कर लेने हैं। तो देखो टोटल आउटकम्स कैलकुलेट करते हैं फटाफट से। टोटल आउटकम्स देखेंगे तो हम लोगों को क्या दिख रहा है, देखो हमारे पास चार डिजिट्स हैं। चार डिजिट्स आपस में कितने तरीकों से अरेंज हो सकते हैं, फोर फैक्टोरियल तरीकों से, राइट। परम्यूटेशंस एंड कॉम्बिनेशंस में पढ़ा है हमने। Four factorial that is total outcomes हो जाएंगे हमारे 24 वेज, ठीक है। अब कोई भी एक नंबर को फोर से डिविजिबल होना है तो उस नंबर के लास्ट के दो डिजिट भी फोर से डिवाइड होने चाहिए, ये याद रखना। एक और कंसेप्ट है जो हम यहाँ सीख रहे हैं। इफ कभी भी डिविजिबिलिटी बाय फोर आपको चेक करना हो तो हमें क्या ध्यान देना है, last two digits must be divisible by four, ठीक है। मतलब लास्ट में अगर 24 होगा, 28 होगा, 32 होगा तो वो पूरा नंबर एज अ होल फोर के टेबल में आ जाएगा। अगर कोई भी एक नंबर है, जैसे एक एग्जांपल ले लेते हैं 433, राइट, तो लास्ट में क्या है, 33 है, तो वो 4 से डिविजिबल नहीं होगा क्योंकि 33 4 के टेबल में नहीं आता है, ठीक है। तो अब देखो 2567 है, हमें 4 डिजिट नंबर बनाना है तो लास्ट में दो डिजिट ऐसे रखने पड़ेंगे जो 4 से डिविजिबल होंगे, राइट। तो लास्ट में दो डिजिट ऐसे रखना है जो 4 से डिविजिबल हो। तो देखो आप क्या क्या रख सकते हो, सोचो। आप 25 रख सकते हो क्या? नहीं रख सकते। क्यों? क्योंकि 25 4 के टेबल में नहीं आता। तो 2 5 6 7 में से आप ऐसा कौन सा 2 डिजिट नंबर ले सकते हो जो 4 के टेबल में आता है? सोचेंगे। फर्स्ट 2 डिजिट नंबर जो 4 के टेबल में आता है वो 52 है, उसके अलावा 56 है, 72 है और 76 है। आप बोलोगे सर आपने 84 तो लिया ही नहीं, क्योंकि 84 भी तो 4 के टेबल में आता है, पर 8 और 4 हमारे डिजिट्स ही नहीं है, हम लोगों को क्वेश्चन में 8 और 4 एज अ डिजिट्स दिए ही नहीं है। तो 5 और 2 को अगर हम यूज कर लेते हैं तो गौर करेंगे, अगर मैंने 5 और 2 यूज कर लिया तो कितने डिजिट्स मेरे पास बचे हैं? दो डिजिट्स बचे हैं, 6 और 7। पहली जगह पे दो लोग बैठ सकते हैं, दूसरी जगह पे एक। सेकेंड क्वेश्चन में भी पहली जगह पे दो, दूसरी जगह पे एक, एंड सो ऑन। ऐसे हर एक के कुल मिला के दो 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 वेज होंगे। तो कुल मिला के टोटल वेज जो हो गए हमारे वो हो गए 8। अगर हम probablity निकालना चाहे, ये 8 क्या है?
फेवरेबल आउटकम्स हैं। तो अगर आपको probablity कैलकुलेट करनी है तो probablity would be eight by twenty four, one by three. ठीक है, तो this is your answer. Next question पे आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आपका दो कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे, एक कॉम्बिनेशंस, साथ ही साथ एटलीस्ट वाले क्वेश्चंस कैसे करते हैं वो। ठीक है, तो सबसे पहले कोई भी probablity का क्वेश्चन आएगा, आप लोग टोटल आउटकम्स लिख लेंगे। तो देखो टोटल आउटकम्स सबसे पहले लिख लेते हैं। टोटल आउटकम्स अगर हम लिखेंगे तो that would be what, देखो हमारे पास टोटल क्वेश्चन में देखेंगे क्या पड़ा है, बोला गया है a committee of seven members is to be formed from a group comprising eight gentlemen and five ladies. आठ जेंटलमैन है, पांच लेडीज है, उसमें से हम लोगों को कितने का ग्रुप बनाना है, सात का ग्रुप बनाना है। टोटल लोग है तेरह, तेरह में से सात लोगों को सिलेक्ट करने के कितने तरीके होते हैं, thirteen C seven. These are your total outcomes. अब देखो पहले क्वेश्चन के हिसाब से बात करते हैं। हमको बोला है हमारी टीम में दो लेडीज तो होनी ही चाहिए। अगर दो लेडीज है तो साथ ही साथ पांच जेंट्स होंगे तो ही तो हमारी टीम बनेगी, क्योंकि टोटल सेवन मेंबर्स का रिक्वायरमेंट है। ठीक है, अब हम लोगों को दो लेडीज सिलेक्ट करनी है, तो आठ में से लेडीज तो अपने पास पांच है, पांच में से दो लेडीज सिलेक्ट करने के कितने तरीके, फाइव सी टू। आठ जेंट्स में से फाइव जेंट्स सिलेक्ट करने के कितने तरीके, एट सी फाइव। तो these are your favourable outcomes. अगर आप probablity लिखना चाहें तो हमें पता है, बोलो बोलो क्या होती है, favourable outcomes upon total outcomes. Favourable outcomes की जगह पे लिखेंगे five C two into eight C five upon total outcomes की जगह पे लिखेंगे thirteen C seven. Second part बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट है। अपने को बोला गया एटलीस्ट दो लेडीज तो हमारे ग्रुप में या हमारे टीम में होनी ही चाहिए। एटलीस्ट दो का मतलब क्या होता है, देखो कम से कम दो, या दो हो या तीन हो या चार हो या पांच हो या छह हो या सात हो, इतने सारे तरीके हैं। जब भी एटलीस्ट का क्वेश्चन आए तो कैसे सॉल्व करना होता है मैं बताता हूं। जब भी आपको एटलीस्ट के क्वेश्चन आएंगे तो कहीं पे भी अगर लिखा है एटलीस्ट वन, मतलब कम से कम एक चाहिए ना, तो क्या नहीं चाहिए वो टोटल में से माइनस कर दो। कम से कम एक चाहिए मतलब जीरो लेडी वाला केस माइनस करना पड़ेगा टोटल में से, राइट। तो हम क्या कर रहे हैं, एटलीस्ट वन लिखा है तो टोटल में से नन मतलब जीरो का केस माइनस कर देंगे। एटलीस्ट टू लिखा होता है तो क्या करना होता है, टोटल में से जीरो वाला केस तो हटाओ बट वन वाला केस भी हटा दो। आप ऐसे याद रख सकते हो, टू से पहले कौन से नंबर आते हैं, जीरो और वन, वो टोटल में से माइनस कर देना है। ठीक है, तो अब देखो एटलीस्ट थ्री होता तो क्या करते? टोटल माइनस, बोलो बोलो, थ्री से पहले कौन से नंबर्स आते हैं? जीरो, वन और टू। तो टोटल में से जीरो, वन और टू सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है। तो फटाफट से एटलीस्ट टू लेडीज का अब हम लोग probablity कैलकुलेट करना चाहते हैं। देखो तो एटलीस्ट टू के लिए आप क्या करोगे? टोटल माइनस जीरो माइनस वन, शाबाश। अब देखो टोटल probablity क्या होती है? टोटल probablity हमेशा वन होती है, ये अपने को पता है। तो टोटल probablity वन होती है, उसमें से जीरो वाली probablity और वन वाली probablity माइनस कर देंगे। जीरो probablity, जीरो वाली मतलब जीरो लेडीज, जीरो लेडीज मतलब सारे के सारे जेंट्स। हमें पता है probablity में टोटल आउटकम्स थर्टीन सी सेवन है जो हम ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हैं। अब फेवरेबल आउटकम्स निकालते हैं। जीरो लेडीज जो है वो कितने केस में होगी बताओ? हम लोगों को सात मेंबर की टीम बनानी है, हमारे पास आठ जेंट्स है, तो आठ जेन में से सात के सात जेंट्स सेलेक्ट करने पड़ेंगे, तो फेवरेबल आउटकम्स हो जाएंगे एट सी सेवन। और अगर आपको एक लेडी तो रखनी ही है, अगर आपको एक लेडी रखनी है मतलब छह जेंट्स रखने पड़ेंगे, तो एक लेडी के कितने तरीके होंगे? फाइव सी वन और छह जेंट्स के एट सी सिक्स। इसको आप सॉल्व करेंगे तो three ninety two upon four twenty nine आएगा, इसको सॉल्व करोगे one forty upon four twenty nine आएगा। मैं सारे आंसर्स पहले से लिख के लाया हूं क्योंकि मैं ये चाहता हूं कि आपका इफेक्टिवली कम टाइम में ज्यादा क्वेश्चंस हो जाए। तो हम लोग यहाँ पे अगर सॉल्व करने लग जाएंगे तो टाइम लग जाएगा, राइट। तो पहले से ही मैं ये सॉल्व करके लाया हूं, आप लोगों के ऊपर छोड़ता हूं सॉल्व करने वाली बात, ठीक है। तो ये फाइनल आंसर आपका ये हो जाएगा। नेक्स्ट, अपना मेन मोटो है कंसेप्ट्स क्लियर होने चाहिए और साथ ही साथ अच्छे क्वेश्चंस रिवाइज भी होने चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, अ वेरी गुड क्वेश्चन। हम लोगों को कभी भी ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आए तो हमको दो बातें पता होनी चाहिए। पहला, एक तो ये क्वेश्चन में आपको डिपेंडेंट इवेंट्स के बारे में सीख मिल जाएगी कि व्हाट आर डिपेंडेंट इवेंट्स. दूसरा, आप लोग को वेन डायग्राम पता होना चाहिए, ठीक है। तो वेन डायग्राम के रिलेटेड कुछ फॉर्मूलाज है जो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। सबसे पहले डिपेंडेंट की बात करते हैं। डिपेंडेंट इवेंट्स का मतलब क्या होता है कि ऑलरेडी कोई एक इवेंट अकर कर चुका है, उसको अकर करने के बाद किसी और इवेंट की probablity आपको कैलकुलेट करनी है, ठीक है। तो जो इवेंट की probablity आपको कैलकुलेट करनी होती है उसको हम पहले लिखते हैं, जो इवेंट आपको ऑलरेडी अकर कर चुका है उसको हम बाद में लिखते हैं। तो P ऑफ ए, मतलब ये क्या बोला है, P of A slash B लिखा है, राइट। इसको पढ़ते कैसे, find probability of A given that B has already occurred. तो उसकी फॉर्मूला होती है P of A intersection B upon B. याद रखने के लिए जो दो वेरिएबल्स यहाँ पे लिखे उनका इंटरसेक्शन ऊपर लिखते हैं और डिनोमिनेटर में सिर्फ और सिर्फ जो बाद में लिखा है, जैसे B जो बाद में लिखा है उसको लिख देते हैं। तो P of A intersection B upon P of B लिख देंगे।
ठीक है, ये डिपेंडेंट इवेंट्स की बात हो गई। वेन डायग्राम्स की कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज यहाँ मैं लिख रहा हूं जो अक्सर लोग भूल जाते हैं। सबसे पहले ये सबको याद होती है, ए यूनियन बी का फॉर्मूला होता है P of A plus P of B minus P of A intersection B, ये सबको याद है, राइट। जो सब भूल जाते हैं वो क्या है, वो यहां लिखता हूं, ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट। इसकी फॉर्मूला कभी इसको याद ही नहीं रहती, तो ये फटाफट से इंपॉर्टेंट नोट करके लिख लेंगे। बी इंटरसेक्शन ए कॉम्प्लीमेंट वो होता है P of B minus P of A intersection B. फिर एक और चीज है जो बच्चों को याद नहीं रहती, that is De Morgan's law. De Morgan के दो लॉ थे, एक था A dash union B dash जो होता है, A complement union B complement, वो ए इंटरसेक्शन बी का होल कॉम्प्लीमेंट होता है, और उसको हम one minus P of A intersection B भी लिख सकते हैं। Similarly A complement intersection B complement जो होता है वो ए यूनियन बी का होल कॉम्प्लीमेंट होता है, हम उसको one minus A union B भी लिख सकते हैं। तो these are the very important formulas from Venn diagrams and dependent events का फॉर्मूला भी मैंने आपको यहाँ पे लिख के दे दिया है। ठीक है, ये दो अगर आपको चीजें आती है तो आपका ये क्वेश्चन बहुत ही प्यार से और अच्छे से हो जाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन देखो फटाफट से करेंगे। सबसे पहले हमको P of A dash B calculate करना है, ए स्लैश बी, तो वो होता है देखो क्या, P of A intersection B upon P of B। अब आप गौर करेंगे आपको प्रोबेबिलिटी ऑफ बी तो गिवन है, पर हमें probability of A intersection B तो पता ही नहीं है, तो वो कैसे कैलकुलेट करेंगे? हमें फॉर्मूला पता है जो अभी मैंने आपको लिख के दिखाई ए यूनियन बी की, वो क्या होती है, P of A union B is equal to P of A plus P of B minus P of A intersection B। <clears throat> यही फॉर्मूला हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। A यूनियन बी का फॉर्मूला होता है P ऑफ A, तो P ऑफ A लिखो, फिर P ऑफ B लिखो, फिर उसमें से इंटरसेक्शन को सब्ट्रैक्ट कर दो। अब इंटरसेक्शन को इधर ले जाओ, बाकी सबको उधर, तो इंटरसेक्शन को इधर लेके जाएंगे, इधर लिखेंगे two by three, three by five और फाइव बाई सिक्स। देखो ये यूनियन है, ये ए, ये बी और ये इंटरसेक्शन। ठीक है, सॉल्व कर लेते हैं हम लोग। Probability of A intersection B calculate करेंगे तो इसको सॉल्व करके तेरह बाई तीस आएगी, मैंने सॉल्व कर लिया है ऑलरेडी इसलिए। अब यहाँ पे इंटरसेक्शन की जगह पे तेरह बाई तीस लिख दो, बी की जगह पे आप लिख दो तीन बाई पाँच। ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे, you would get thirteen by eighteen as your answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आसान है, P of B dash A calculate करना है। सेम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, P of B intersection A, पर यहां पे कैच क्या होगा बोलो, A नीचे आएगा, जो बाद में लिखा होता है वो नीचे आता है, जो बाद में लिखा होगा वो डिनोमिनेटर में आएगा। तो A बाद में लिखा है तो उसको डिनोमिनेटर में लिख दो, ठीक है। तो P of B intersection A हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं तेरह बाई तीस, और P of A तो अपने को पता है जो ऑलरेडी गिवन है, that is two by three. इसको सॉल्व करेंगे, you would get the answer as thirteen by twenty, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। I hope so बहुत अच्छे से आपको समझ आ रहा है और आप मेरे साथ साथ नोट डाउन भी करते जा रहे हैं, सारी इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पे कवर हो जाएगी, टेंशन ना लें। अब नेक्स्ट पे आते हैं, A complement given that B has already occurred. वही फॉर्मूला लगाना है, वही फंडा लिखना है। जो दो लिखे हैं उनका इंटरसेक्शन ऊपर लिख देंगे और नीचे किसकी वैल्यू लिखेंगे जो बाद में लिखा है। तो फटाफट से P of A complement intersection B लिख दो और अपॉन में B लिख दो। अब देखो A complement intersection B तो अपने को पता है वो क्या है, देखो मैंने आपको फॉर्मूला लिखवाया अभी अभी, ये रहा A complement intersection B का फॉर्मूला। ये फॉर्मूला नोट डाउन करें, स्क्रीनशॉट ले ले, लिख लें, ठीक है। इस फॉर्मूला को वहां अप्लाई कर रहे हैं तो फटाफट से अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे लिखते हैं P of B minus P of A intersection B upon P of B। अब देखो आपको प्रोबेबिलिटी ऑफ B पता है, आपको प्रोबेबिलिटी ऑफ इंटरसेक्शन पता है, आपको प्रोबेबिलिटी ऑफ B भी पता है, सारी वैल्यूज आपको गिवन है, आप वैल्यूज पुट कर देंगे, आपका जो आंसर है वो पांच बाई अठारह आ जाएगा, ठीक है। B पता है, इंटरसेक्शन पता है, B पता है, ये रहा इंटरसेक्शन, ये रहा B, ठीक है। वैल्यू तो पुट कर ही सकते हो। आगे बढ़ते हैं, फोर्थ क्वेश्चन पे आते हैं, probability of A dash B complement. Again क्या करना है, अब मेरे साथ बोलो, हम लोगों को जो दो वैल्यूज गिवन होती है उनका इंटरसेक्शन ऊपर लिखना होता है और नीचे बी कॉम्प्लीमेंट लिख देंगे, ठीक है। ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट का फॉर्मूला अभी मैंने लिखवाया है, that is P of A minus intersection B। अच्छा, कोई को ये सवाल होगा कि सर ये बी कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, कि सर ये जो बी कॉम्प्लीमेंट लिखा है इसका मतलब क्या? बी कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है कि किसी भी चीज के ना होने की प्रोबेबिलिटी। तो एक और चीज यहाँ पे मैं आपको नोट डाउन करा देता हूं, किसी भी चीज के होने की प्रोबेबिलिटी प्लस किसी भी चीज के ना होने की probability is always equal to one, ये हमें पता होगा। वही चीज यहाँ पे अप्लाई करेंगे, किसी भी चीज के ना होने की प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करने को बोला है तो हम यहाँ पे लिखेंगे वन माइनस उसके होने की प्रोबेबिलिटी।
अब हमें P ऑफ A पता है, यस सर पता है, टू बाई थ्री। क्या हमें इंटरसेक्शन पता है? यस सर अपने को पता है, तेरह बाई तीस। क्या हमें प्रोबेबिलिटी ऑफ B पता है? यस सर अपने प्रोबेबिलिटी ऑफ B भी पता है, दैट इज थ्री बाई फाइव। यही सारी वैल्यूज यहाँ पे पुट करके हम सॉल्व करेंगे तो हम लोग को पता चलेगा जो हमारा फाइनल आंसर है वो आएगा सात बाई बारह। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। इसका फाइनल पार्ट क्या है वो देख लो। हमको बोला गया है P of A complement given that B complement has already occurred. इसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी है, फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, दोनों का इंटरसेक्शन ऊपर लिखेंगे और नीचे उसके ना होने की प्रोबेबिलिटी या जो बाद में लिखा है वो डिनोमिनेटर में लिखेंगे। This is what De Morgan's law. ठीक है, तो P of A complement intersection B complement ये रहा लिखवाया है, one minus P of A union B होता है। तो फटाफट से हम इधर लिखेंगे one minus P of A union B, B complement. अब आपको पता है शाबाश क्या होता है, one minus P of B. मेहनत करनी है, लिखते जाएंगे साथ में। ए यूनियन बी का वैल्यू हमें पता है दैट इज फाइव बाई सिक्स और बी का वैल्यू पता है दैट इज थ्री बाई फाइव। वो सारी वैल्यूज यहाँ पे पुट कर देंगे, one minus five by six, one minus three by five, इधर वन बाई सिक्स लिख दो, इधर टू बाई फाइव लिख दो, आंसर फाइव बाई ट्वेल्व है। ठीक है, आई होप सो आप लोगों को डिपेंडेंट इवेंट्स की फॉर्मूला को कैसे अप्लाई करना है वो आ गया। आगे वर्ड प्रॉब्लम्स भी है कि ऐसे क्वेश्चंस आएंगे तो हमें कैसे पता चलेगा कि सर वो डिपेंडेंट इवेंट्स है या इंडिपेंडेंट है। वैसे क्वेश्चंस भी रखे हैं, टेंशन ना लें। ठीक है, नेक्स्ट ट्वेंटी सेकेंड एग्जाम्पल पे आते हैं। अब ये क्वेश्चन किस चीज का है, इंडिपेंडेंट इवेंट्स का है। तो फटाफट से हम आपको इंडिपेंडेंट इवेंट्स के बारे में दो बड़ी याद रखने वाली बातें बता देता हूं। सबसे पहले, इफ कोई भी दो इवेंट्स इंडिपेंडेंट होते हैं तो उनका जो प्रोबेबिलिटी होता है इंटरसेक्शन का वो उनके इंडिविजुअल मल्टीप्लिकेशन के बराबर होता है। अगर कोई भी तीन इवेंट्स इंडिपेंडेंट है तो उनके मल्टीप्लिकेशन की probability P of A into P of B into P of C हो जाएगी। ठीक है, ये पहली बात है इंडिपेंडेंट इवेंट्स की। दूसरी बात क्या है, एमसीक्यू में पूछा जा सकता है कि अगर ए और बी इंडिपेंडेंट है तो बताओ और कौन कौन इंडिपेंडेंट होगा। अगर ए और बी इंडिपेंडेंट है तो ए कॉम्प्लीमेंट और बी भी इंडिपेंडेंट होते हैं, बी कॉम्प्लीमेंट और ए भी इंडिपेंडेंट होते हैं, ए कॉम्प्लीमेंट और बी कॉम्प्लीमेंट भी इंडिपेंडेंट होते हैं। इससे मेरा कहने का मतलब क्या है समझते हैं। ए एंड बी इंडिपेंडेंट है, इसका मतलब उनके इंटरसेक्शन उनके ही मल्टीप्लिकेशन के बराबर होगा।
इनका मतलब क्या होता है कि ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी, मतलब ये दोनों अगर इंडिपेंडेंट है तो हम लिख सकते हैं A complement intersection B, A complement और बी के मल्टीप्लिकेशन के बराबर होगा। तो आपको बोला जाएगा अगर ए और बी इंडिपेंडेंट है तो बताओ कौन इंडिपेंडेंट है, तो ये भी इंडिपेंडेंट होते हैं, ये भी और ये भी, ठीक है। तो ये दो बातें हम लोग को जो इंडिपेंडेंट इवेंट्स के लिए हमें अच्छे से याद होनी चाहिए। अब क्वेश्चन पे आ जाते हैं फटाफट से। हम लोग को देखो क्वेश्चन में बोला गया है the independent probabilities that three sections of a costing department will encounter a computer error. तो एरर की प्रोबेबिलिटी दी है, देखो ऐसा मान लेते हैं हमारे पास तीन सेक्शंस हैं ए बी और सी, उनके एरर करने की प्रोबेबिलिटी आपको 0.3, 0.2 और 0.1 दी है, ठीक है। अब हम लोगों को बोला गया है फाइंड द प्रोबेबिलिटी दैट उनने एटलीस्ट वन कंप्यूटर एरर किया है पर वीक। तो एटलीस्ट वन का कभी भी आप लोगों को क्वेश्चन आ जाएगा तो आप लोगों को क्या करना है, ध्यान देंगे, अभी ऊपर सिखाया है एटलीस्ट वन कभी भी आपको बोला जाए तो आप क्या करते हो, टोटल माइनस नन। तो टोटल प्रोबेबिलिटी क्या होती है, वन होती है, उसमें से नन की प्रोबेबिलिटी को सब्ट्रैक्ट कर देना है। तीनों ने एरर नहीं किया, अच्छा एरर करने की प्रोबेबिलिटीज है ना ये तो, तो एरर ना करने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी वो देखते हैं। अगर किसी के एरर करने की प्रोबेबिलिटी है 0.2 तो एरर ना करने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, 0.8, ठीक है, वन में से माइनस कर देंगे। अगर बी के एरर करने की प्रोबेबिलिटी है 0.3 तो बी के एरर ना करने की प्रोबेबिलिटी होगी 0.7। सी के एरर करने की प्रोबेबिलिटी है 0.1, सी के एरर ना करने की प्रोबेबिलिटी होगी 0.9। अब देखो किसी ने भी एरर नहीं किया तो ए ने भी एरर नहीं किया है, बी ने भी एरर नहीं किया है, सी ने भी एरर नहीं किया है, ठीक है। तो हम क्या कर देंगे, वन में से ए के एरर ना करने की प्रोबेबिलिटी को मल्टी माइनस, बी के एरर ना करने की प्रोबेबिलिटी को मल्टीप्लाई और सी के एरर ना करने की प्रोबेबिलिटी को मल्टीप्लाई। अच्छा आप लोग ये सोच रहे होंगे कि हमने मल्टीप्लाई क्यों किया है, मल्टीप्लाई क्यों किया है, रीजन बीइंग हम लोगों को इन तीनों को साथ में एरर नहीं करवाना है। अब ये इंडिपेंडेंट इवेंट्स है ना, तो हम क्या कर देंगे, सबके मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे, क्योंकि इंटरसेक्शन का बात है, इसने भी नहीं किया, इसने भी नहीं किया, इसने भी नहीं किया, तो मल्टीप्लाई। इसको सॉल्व करके you would get your answer, ठीक है। मॉड्यूल में इसका क्वेश्चन का जो आंसर है वो थोड़ा राउंड ऑफ करके लिखा है, आपका जो परफेक्ट आंसर आएगा वो इसी वे से आएगा, ठीक है। ये मैं आपको सूचना पहले ही दे देता हूं। अब देखो हमको बोला है one and only one computer error per week, इसका मतलब क्या हुआ, हमें सिर्फ और सिर्फ एक ही एरर मंजूर है, एक से ज्यादा एरर नहीं। तो अगर ए ने बोला मैंने तो एरर कर दिया, ए ने बोला मैंने तो एरर कर दिया, तो ए का अगर एरर हो गया तो बी का एरर नहीं होना चाहिए और सी का एरर नहीं होना चाहिए। हो गया, this is the answer. आप बोलोगे नहीं सर ये आंसर तो कैसे ही हो सकता है, क्योंकि सर बी भी तो एरर कर सकता है, आपने तो बोला सिर्फ ए एरर करेगा, सही बात है, तो बी भी तो एरर कर सकता है। तो देखो क्या करेंगे, अगर बी ने एरर किया तो ए ने एरर नहीं किया, सी ने एरर नहीं किया, सी ने एरर किया तो ए ने नहीं किया, बी ने नहीं किया। सिमिलरली यही चीज करनी है। अब सारी वैल्यूज पुट करते हैं धीरे धीरे। देखो हमें ए की वैल्यू पता है पॉइंट टू है, बी के कॉम्प्लीमेंट की वैल्यू पता है पॉइंट सेवन है, सी के कॉम्प्लीमेंट की वैल्यू पता है पॉइंट नाइन है। अगेन बी की वैल्यू हम लोगों को पता है पॉइंट थ्री है, ए के कॉम्प्लीमेंट की वैल्यू पॉइंट एट है, सी के कॉम्प्लीमेंट की वैल्यू पॉइंट नाइन है। अगेन सी की वैल्यू पॉइंट वन है, ए के कॉम्प्लीमेंट की वैल्यू पॉइंट एट है, बी के कॉम्प्लीमेंट की वैल्यू है पॉइंट सेवन। I hope so मैंने सारी सही वैल्यूज लिखी है, ठीक है। आप इनको मल्टीप्लाई करेंगे और सॉल्व करेंगे, you would get your answer. I am sure that आप लोग ये चीज समझ गए हैं। तो इससे आपका इंडिपेंडेंट इवेंट्स का जो कंसेप्ट है वो अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। मैंने ट्राई किया है कि मैं सारे ऐसे क्वेश्चंस लूं जैसे आपके सारे कंसेप्ट्स क्लियर हो जाए। This is a very good question जो यहाँ पे दिया हुआ है ट्वेंटी फिफ्थ। यहाँ पे हम लोगों ने पीएनसी को probablity के साथ बहुत ही अच्छे से लिंक किया है। तो अगर आपको पीएनसी बहुत अच्छे से आता होगा तो आप probablity का ये सवाल कर लेंगे। अगर आपको पीएनसी में थोड़ा सा भी डाउट है तो उसकी भी वीडियो हमने हमारे चैनल पे अपलोड करके रखी है, ठीक है। तो if eight balls are distributed at random among three boxes, कोई भी पहले probablity का क्वेश्चन आएगा तो हमारा सबसे पहला फर्ज यानी कि कर्तव्य ये है कि टोटल आउटकम्स हमें कैलकुलेट कर लेने हैं। तो टोटल आउटकम सबसे पहले कैलकुलेट कर लेता हूं, ठीक है। आठ बॉल है, तीन बॉक्स है, डिस्ट्रीब्यूट करना है। अब बच्चों की पता है गलती कहाँ होती है यहाँ पे, कोई बोलता है सर एट की पावर थ्री है आंसर, कोई बोलता है सर थ्री की पावर एट है आंसर। किसी को पता ही नहीं है कि पावर कब ऊपर जाती है, राइट। तो जब भी ऐसे क्वेश्चन आए तो अपने को क्या करना है, ये सोचना है कि कौन डिस्ट्रीब्यूट होने वाला है। जो आठ बॉल्स है वो डिस्ट्रीब्यूट होगी बॉक्स के पास कि बॉक्स बॉल के पास जाएगी। हमें अच्छे से पता है कि बॉल डिस्ट्रीब्यूट होती है, इतना तो कॉमन सेंस है। तो हमारे पास आठ बॉल है जो डिस्ट्रीब्यूट होने वाली है, one two three four five six seven eight. हर एक बॉल के पास कितने ऑप्शंस है, सामने तीन तीन ऑप्शंस है, तो थ्री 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 कर लेंगे।
तो आंसर आ जाएगा थ्री की पावर एट। ये हमारे क्या हो गए, टोटल आउटकम्स हो गए, दैट इज थ्री की पावर एट। अब आ जाते हैं फेवरेबल आउटकम्स की तरफ। जो फेवरेबल आउटकम्स है वो कैसे कैलकुलेट करे जाएंगे वो देखते हैं। हम लोगों को बोला गया है what is the probability that the first box would contain three balls. तो हम लोग को ऐसा बोला है, देखो बॉक्स तीन है, भले ही बॉक्स तीन है, पर हमें ये फिक्स बोला है कि जो बॉक्स वन है उसमें ये तीन बॉल ही होने चाहिए, उससे ज्यादा नहीं। तो पहले हम क्या कर लेते हैं, जो क्वेश्चन बोल रहा है वो कर लेते हैं ना। हमारे पास आठ बॉल्स मान लो बाहर पड़ी है, वहां से अगर मुझे तीन बॉल उठा के बॉक्स वन के अंदर डालनी है, तीन बॉल उठा के बॉक्स वन के अंदर डालनी है, तो कितने तरीके होंगे, एट सी थ्री। कैसे, आठ बॉल में से तीन बॉल उठा के बॉक्स वन में डाल दी। ठीक है, समझ गए। आगे बढ़ते हैं, अब इनटू करते हैं। अब जो ये पांच बॉल बची है उनका भी तो कुछ करना पड़ेगा। तो ये जो पांच बॉल बची है उन्हें हमें कितने बॉक्स में डिस्ट्रीब्यूट करना है, दो बॉक्स में डिस्ट्रीब्यूट करना है। बॉल बॉक्स के पास जाता है कि बॉक्स बॉल के पास? बॉल बॉक्स के पास जाता है। ठीक है, तो हमारे पास पांच बॉल है, सामने बॉक्स कितने हैं, दो ही बॉक्स है। हर एक बॉल दो दो बॉक्स के पास जाएगी, two into two into two into two into two. तो टोटल तरीके होंगे टू की power five. These are your favourable outcomes. अगर आपको probablity लिखनी है तो आप फेवरेबल आउटकम्स लिखते हैं और अपॉन में टोटल आउटकम्स कर लेते हैं। You would get the answer as one seven nine two upon six five six one. ठीक है, सॉल्व करके लिखा है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं। There are three boxes with the following composition. आपको बोला गया है, इसका क्वेश्चन ऐसा है, हम लोगों को एक बॉक्स पहले सिलेक्ट करना है। ठीक है, select one box, then find the probability, find the probability that ball is red. ठीक है, तो हमको बॉक्स सेलेक्ट करना है पहले और फिर रेड बॉल लानी है। अब देखो मैं आपसे बोलूंगा रेड बॉल की probablity बताओ, तो आप बोलोगे सर देखो बॉक्स वन से भी रेड बॉल आ सकती है, बॉक्स टू से भी रेड बॉल आ सकती है और बॉक्स थ्री से भी रेड बॉल आ सकती है। और का मतलब प्लस ऑप्शन है, इधर से भी आ सकता है, इधर से भी आ सकता है, इधर से भी आ सकता है, प्लस कर दो। ठीक है, और बॉक्स वन से रेड आना चाहिए, मतलब इंटरसेक्शन। अब देखो ये इंडिपेंडेंट इवेंट्स है, इंडिपेंडेंट मतलब इनको कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा, मैं बॉक्स वन को, बॉक्स की probablity को रेड की probablity से कुछ फर्क पड़ता है? नहीं। तो अगर हमें इंटरसेक्शन का probablity कैलकुलेट करना है, इसका मतलब हम उनको मल्टीप्लिकेशन में भी लिख सकते हैं। तो P of B one into P of R plus P of B two into P of R plus P of B three into P of R. ठीक है, बराबर। तो अब बॉक्स वन को सिलेक्ट करने की probablity क्या लगता है आपको, क्या है? बॉक्स वन को सिलेक्ट करने की probablity वन बाई थ्री है, बॉक्स टू को भी सिलेक्ट करने की वन बाई थ्री, बॉक्स थ्री को भी सिलेक्ट करने की वन बाई थ्री। क्यों वन बाई थ्री है बताओ? क्योंकि एक बॉक्स सिलेक्ट करना आउट ऑफ थ्री बॉक्सेस, ठीक है। अब बॉक्स वन में से रेड बॉल आने की probablity देखो कितनी है। बॉक्स वन में रेड बॉल है ही कितनी, सात, आउट ऑफ टोटल कितनी बॉल है, सोलह। और एल्स क्या हो सकता है, बॉक्स टू में से रेड बॉल आने की probablity, बॉक्स टू में पांच रेड बॉल है, टोटल बॉल कितनी है, फोर्टीन। बॉक्स थ्री में हमारे पास रेड बॉल है चार, टोटल बॉल कितनी है, नौ। इन सबको मल्टीप्लाई करके सॉल्व करेंगे, you would get the answer as one two four nine upon three zero two four. Next आगे बढ़ते हैं। बहुत ही प्यारा सवाल है, बहुत ही अच्छा सवाल है। इस सवाल को करने से पहले मैं आपको कुछ कंसेप्ट्स समझा देता हूं इसके अराउंड क्या क्या है। देखो ये एक सवाल है हमारा probablity का स्टैट्स के साथ रिलेटेड। तो कभी भी स्टैट्स के कोई भी क्वेश्चन आएंगे तो मैं आपको पूरी फॉर्मूला भी बताऊंगा और फिर मैं आपको एक ट्रिक भी बताऊंगा। सो स्टैट्स से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं तो सबसे पहले एक्स होता है एक रैंडम वेरिएबल, उसके अकॉर्डिंग हम लोगों को एक टेबल बनानी होती है, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग हम लोग को एक probablity डिस्ट्रीब्यूशन का टेबल बनाना होता है। उसके बाद अगर आपको एक्सपेक्टेशन वैल्यू पूछी जाए, मतलब ई ऑफ एक्स, लिख लेना मेरे साथ ध्यान से, जो भी वैल्यू यहाँ पे लिखवा रहा हूँ अब इसका लास्ट में स्क्रीनशॉट ले लेंगे, वरना आलस आ रहा है तो, पर आलस नहीं आना चाहिए, आपकी एग्जाम है। तो अगर ई ऑफ एक्स कहीं पे भी बोला है, इसका मतलब मीन की बात की है। मीन का फॉर्मूला होता है सिग्मा पी आई एक्स आई। कभी भी आप लोग को बोला जाए सिग्मा कैलकुलेट करके बताओ, इसका मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट करने को बोला है, उसका फॉर्मूला होता है sigma P I X I square minus mean का स्क्वायर। और एल्स एक और फॉर्मूला होता है sigma P I X I minus X bar का होल स्क्वायर। वेरिएंस का फॉर्मूला कैलकुलेट करने को बोलेंगे तो variance is always standard deviation का स्क्वायर, जो ऊपर लिखा है बस उसी का स्क्वायर कर देना, ठीक है। अब कुछ अलग अलग नोटेशंस भी है हमारी, वो नोटेशंस क्या क्या है वो समझते हैं। मीन को हम ई ऑफ एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं, ई ऑफ एक्स स्क्वायर कहीं पे भी लिखा है मतलब आपको वो इनडायरेक्टली बोल रहा है sigma P I X I square calculate करके बताओ। इस पे बच्चे ध्यान नहीं देते, लिख लेना। उसके बाद अगर आपको कभी भी वेरिएंस कैलकुलेट करने को बोलेंगे ना तो वो लोग ऐसा लिख के देंगे, थोड़ा वेरिएंस का स्पेसिफिक नोटेशन है ये, E of X minus E of X का होल स्क्वायर, ठीक है। तो दिस इज योर वेरिएंस का फॉर्मूला। तो ये तीन चार फॉर्मूलाज जो है वो हमको अच्छे से पता होनी चाहिए। अब मैं आपको ट्रिक दूंगा, ये तो तरीके हैं जो हम नॉर्मल लोग करते हैं, हम तो एक्स्ट्राऑर्डिनरी पीपल है, हमारे पास ट्रिक्स है। जब भी आपको mean, standard deviation, variance calculate करना हो तब तो ट्रिक्स कब अप्लाई कर सकते हैं वो समझते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन में जाते हैं, फिर उसमें वो ट्रिक भी अप्लाई करेंगे। देखो क्वेश्चन क्या है, an unbiased coin is tossed 3 times, find the expected value of number of heads and also find its standard deviation, ठीक है। तो हम लोगों को एक्सपेक्टेड वैल्यू किसकी निकालनी है, नंबर ऑफ हेड्स। तो जिसका भी एक्सपेक्टेड वैल्यू पूछा होता है वही आपका एक्स होता है, तो x is number of heads. तीन कॉइन को टॉस करेंगे तो हेड्स कितनी बार आ सकते हैं, देखो तीन कॉइन को जब भी आप टॉस करते हो तो हेड्स 0 बार या एक बार या दो बार या तीन बार आ सकते हैं। 0 बार हेड आने की जो probablity होती है वो होती है 1/8, 3/8, फिर इधर 3/8 आ जाएगा, इधर 1/8 आ जाएगा, ठीक है। टोटल आउटकम्स 8 होते हैं ना। 0 बार हेड आना मतलब क्या हुआ, हर बार टेल आना। हर बार टेल कितनी बार आता है, एक ही बार आता है ना, टी टी टी, हर बार टेल आ गया, तो 1/8 इज द probablity, ठीक है। अब आपको मीन कैलकुलेट करने को बोलेंगे, स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट करने बोलेंगे, आप फॉर्मूला लगा के कर पाओगे, बराबर। बट मैं आपको आज एक ट्रिक सिखाने आया हूँ, ये ट्रिक आपको शायद पता भी होगी, बस आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, वो आपको नहीं पता होगा। ट्रिक इज, मीन का फॉर्मूला होता है एन इंटू पी, ये फॉर्मूला है बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का। बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन मतलब थियोरेटिकल डिस्ट्रीब्यूशन में आपने ये चीज को जरूर पढ़ा होगा। तो बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करेंगे तो उसमें मीन का फॉर्मूला होता है NP, standard deviation root NP Q, variance NPQ. अब आप बोलोगे सर ये एन क्या है, ये पी क्या है, ये क्यू क्या है। N is number of times any particular experiment was conducted, number of times an experiment was performed बोल सकते हो आप, ठीक है। P is the probability of success and Q is the probability of failure, ठीक है। तो अब देखो आपको मीन कैलकुलेट करना है, तो मैं आपको डायरेक्ट मीन कैलकुलेट करना यहाँ सिखाता हूँ। मीन का फॉर्मूला क्या है, n इंटू पी। अब देखो मैंने कितनी बार कॉइन को टॉस किया है, 3 बार, तो n की जगह 3 लिखेंगे। और P is what, probability of success. हमारे लिए सक्सेस क्या है, हेड्स आना, क्योंकि उसी के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। तो आप बताओ एक कॉइन को टॉस करते हैं उसमें से हेड कितनी बार आता है और उसकी probablity क्या है, हाफ। तो हम यहाँ पे लिख देंगे half, you would get the correct answer as 1.5। तो ऐसे आप मीन कैलकुलेट कर पाए। अब देखो स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट करेंगे तो उसका फॉर्मूला होता है रूट एन पी क्यू।
एन की जगह पे आप लिखेंगे थ्री, पी की जगह पे हाफ। पी की जगह हाफ क्यों लिखा समझ आ गया होगा, हेड्स आने की probablity हाफ है। क्यू की जगह पे हम क्या लिखेंगे, अगेन हाफ लिखेंगे, क्योंकि टेल्स आने की जो probablity है वो भी हाफ है, राइट। तो यहाँ पे हाफ लिख देता हूँ, तो रूट के अंदर आएगा थ्री बाय फोर, उससे आपका आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट एट सेवन। ठीक है, आप गौर करेंगे टेक्स्ट बुक में इतना बड़ा मेथड किया हमने, एक ट्रिक से फटाफट से क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा वो देखो क्या है, हमारे पास x है, हमारे पास p है, हम लोगों को वैल्यूज गिवन है x की, p की, राइट। अगर आपको देखो कैलकुलेट करने को क्या बोला है, E of x minus E of x का होल स्क्वायर। अब बच्चे लोग ये देखते सोचते यार हमने पढ़ा ही नहीं, बट आप लोग ने यहाँ पे ये चीज पढ़ी है जो मैंने अभी आप लोग को लिख के बताई कि अगर कहीं पे भी ऐसा लिखा हो इसका मतलब वेरिएंस होता है। ठीक है, इस क्वेश्चन में आप वेरिएंस रिलेटेड कुछ अच्छी चीजें सीख जाएंगे, और साथ ही साथ मैं आपको एक और चीज सिखाना चाहता हूं, that is change of scale and change of origin. ठीक है, change of scale and change of origin. साफ भाषा में अगर मैं आपको बोलूं तो भाषा में क्या बोलेंगे, देखो मैं समझाता हूं। मान लो कि हमारे पास है ना मीन है, हमारे पास स्टैंडर्ड डेविएशन है, हमारे पास वेरिएंस है। ठीक है, standard deviation is sigma and variance is sigma square. अगर मैं आप लोगों को बोलता हूँ कोई भी एक वेरिएबल है x, उसका मीन है तीन, उसका स्टैंडर्ड डेविएशन है मान लो एक, दो ले लेते हैं, तो मीन को थोड़ा बड़ा कर लेते हैं भाई, तो मीन ले लेते हैं दस और उसका स्टैंडर्ड डेविएशन जो है हमारा दो है और वेरिएंस चार है। अगर मैं सारी ऑब्जर्वेशन को, अगर मैं सारी ऑब्जर्वेशंस को प्लस थ्री कर देता हूं तो जो नया मीन होगा वो क्या होगा, नया मीन भी थ्री से ऐड हो जाएगा, मतलब थर्टीन हो जाएगा। स्टैंडर्ड डेविएशन वही रहेगा, वेरिएंस वही रहेगा, नो इफेक्ट। अगर मैं सारी ऑब्जर्वेशन को माइनस फाइव कर देता हूं तो हमारा मीन चेंज हो जाएगा, वो भी माइनस फाइव हो जाएगा, पर स्टैंडर्ड डेविएशन वेरिएंस पे स्टिल कोई भी इफेक्ट नहीं होगा। अगर मैं सारी ऑब्जर्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो मीन जो है वो भी टू से मल्टीप्लाई हो जाता है, स्टैंडर्ड डेविएशन जो है वो भी टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, बट जो वेरिएंस है वो टू के स्क्वायर से मल्टीप्लाई होगा, मतलब जो भी नंबर होता है ना उसके स्क्वायर से मल्टीप्लाई हो जाता है। तो फोर इंटू टू स्क्वायर सिक्सटीन। अगर मैं हर एक ऑब्जर्वेशन को डिवाइड बाय टू कर दूं तो मीन भी ओरिजिनल से डिवाइड बाय टू हो जाएगा, स्टैंडर्ड डेविएशन भी डिवाइड बाय टू हो जाएगा, वेरिएंस डिवाइड बाय फोर हो जाएगा, तो फोर बाय फोर उसके स्क्वायर से डिवाइड हो जाएगा, तो आंसर आ जाएगा आपका यहाँ पे वन। ठीक है, तो यही चीज आपको यहाँ अप्लाई करनी है। यहाँ पे सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो आपसे ये पूछता है कि आप हमें वेरिएंस ऑफ एक्स कैलकुलेट करके बताओ। वेरिएंस कैसे कैलकुलेट करते हैं, हम फटाफट से टेबल बना लेंगे।
ठीक है, तो हम लोग को टेबल में फोर लिखना है, फाइव लिखना है, सेवन लिखना है, एट लिखना है, टेन लिखना है, पॉइंट वन फाइव लिखना है, पॉइंट टू जीरो लिखना है, point four zero, point one five, point one zero. ठीक है, अब हम लोग को P I X I calculate कर लेना है। P I X I calculate करने के बाद P I X I square calculate कर लेना है। मतलब पी आई एक्स आई का मतलब क्या होता है, पहले आप x को और p को मल्टीप्लाई करो, ठीक है, तो फोर को पॉइंट वन फाइव से मल्टीप्लाई करो पॉइंट सिक्स, फाइव को पॉइंट टू जीरो से मल्टीप्लाई करो तो वन हो जाएगा, फिर सेवन को पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई करो तो टू पॉइंट एट हो जाएगा, एट को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करोगे वन पॉइंट टू हो जाएगा, टेन को इससे मल्टीप्लाई करो वन हो जाएगा। तो आपका जो मीन आ जाएगा यहाँ पे, mean that is sigma P I X I. ठीक है, sigma P I X I मतलब सबको प्लस कर देंगे, you would get the answer as six point six. अगर मैं आप लोग को बोलता हूँ वेरिएंस कैलकुलेट करके बताओ तो that is sigma P I X I square minus mean का स्क्वायर। ये सारी वैल्यूज यहाँ पे टेबल बनाएंगे, टेबल से पुट करेंगे, you would get the variance as three point zero four. मेरा मेन मोटो है ये चीज सिखाना। अगर आप लोग को यहाँ पे पूछ लिया जाए कि variance of three x minus four क्या होगा, तो variance of three x minus four अगर आपको कैलकुलेट करना है तो वो कैसे कैलकुलेट करेंगे देखेंगे। हमने यहाँ पे जो कैलकुलेट किया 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 है वेरिएंस ऑफ x कैलकुलेट किया है ना, हमको तो बोलता है variance of three x minus four calculate करके बताओ। तो अगर आपको variance of three x minus four calculate करना है तो वो कैसे करेंगे, तो पहले हम variance of three x calculate कर लेते हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, वेरिएंस ऑफ थ्री एक्स। अगर मैं हर एक वेरिएबल x को थ्री से मल्टीप्लाई कर देता हूं, अगर मैं हर एक वेरिएबल x को थ्री से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो वेरिएंस किससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, बोलो थ्री के स्क्वायर से मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो आप लिखेंगे three point zero four into three का स्क्वायर बराबर। उसके बाद ये आपको रिजल्ट करेगा twenty seven point three six में। ठीक है, अगर मैं आपको बोलूंगा variance of three x minus four calculate करके बताओ तो variance of three x minus four क्या होगा, twenty seven point three six ही होगा। आप बोलेंगे सर क्यों ऐसा क्यों हो गया, तो ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि सब्ट्रैक्ट करने से वेरिएंस को कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, इस वजह से फाइनल आंसर आपका हो गया twenty seven point three six. Next question पे आ जाते हैं। हमको बोला गया है अब बॉक्स कंटेन्स ट्वेल्व बल्ब्स, उसमें से पांच डिफेक्टिव है, तो बारह बल्ब्स है, फाइव डिफेक्टिव है, सेवन गुड है। हमको बोला है man selects three lamps at random, what is the expected number. Expected number मतलब क्या पूछा है, मीन पूछा है। हमें ट्रिक पता है, मीन का फॉर्मूला क्या होता है, मीन का फॉर्मूला होता है एन इंटू पी। हमारे मैन ने कितने लैम्प सिलेक्ट किए हैं, तीन लैम्प्स सिलेक्ट किए हैं। हमारे मैन ने तीन लैम्प सिलेक्ट किए, तो आप एन की जगह पे थ्री पुट कर लेंगे।
ठीक है, फिर उसके बाद अभी आप लोगों को पी कैलकुलेट करना है। अब देखो आपको एक्सपेक्टेड नंबर किसका पूछा है, आपको एक्सपेक्टेड नंबर डिफेक्टिव लैंप्स का पूछा है। एक्सपेक्टेड नंबर आपको डिफेक्टिव लैंप्स का पूछा है। अब probablity लिख लेंगे डिफेक्टिव लैंप्स की पी की जगह पे। हमारे पास डिफेक्टिव लैम्प कितने हैं, पांच आउट ऑफ टोटल बारह, तो आप यहाँ पे लिख दो five by twelve, you would get the correct answer as five by four, मतलब one point two five. Next next चीज को सिखाने के लिए मैं आप लोग को पहले एक चीज समझाना चाहता हूं, that is odds in favour and odds against. तो इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपको दो चीज सिखाना चाहता हूं, वो क्या है वो यहां समझते हैं। अगर कभी भी आपको बोला जाए ऑड्स इन फेवर, तो ऑड्स इन फेवर का मतलब होता है किसी भी चीज के होने की probablity अपॉन किसी भी चीज के ना होने की probablity, मतलब अकर की probablity अपॉन नॉट अकर की probablity, इसको हम बोलते हैं ऑड्स इन फेवर। तो odds in favour states the ratio of the occurrence with respect to not occurrence, ऐसा बोल सकते हैं। ठीक है, अगर मान लो किसी भी चीज के होने की probablity, किसी भी चीज के होने की probablity वन बाई थ्री है, तो किसी भी चीज के ना होने की probablity क्या होगी, टू बाई थ्री। अगर मैं आप लोगों को ऑड्स इन फेवर पूछता हूं तो ऑड्स इन फेवर क्या होंगे, होने की probablity देखो क्या है वन बाई थ्री, ना होने की probablity क्या है देखो टू बाई थ्री, आंसर आ गया वन बाई टू। अगर ऐसे ही मैं आपको ऑड्स अगेंस्ट पूछता हूं, इसका मतलब क्या हुआ, इसी का उल्टा, नॉट अकर अपॉन अकर, उसके अकर ना करने की probablity अपॉन करने की probablity. तो अकर ना करने की probablity टू बाई थ्री है, अकर करने की probablity वन बाई थ्री है, थ्री और थ्री कट जाएगा, you would get the correct answer as two by one. ठीक है, तो this is odds in favour and this is odds against. अब इसका उल्टा भी आ सकता है, अगर मैं आपको मान लो फेवर दे देता हूं, ऑड्स इन फेवर दे देता हूं टू बाई फाइव, तो मुझे किसी भी चीज के होने की probablity कैलकुलेट करके बता दो, ऐसा पूछा जा सकता है। तो अगर ऑड्स इन फेवर दी है टू बाई फाइव, अगर मैं आपको किसी भी चीज की होने की probablity पूछता हूं, देखो ऑड्स इन फेवर का मतलब क्या होता है कि ये अकर करने की probablity है, नॉट अकर करने की probablity. मतलब अगर कोई चीज दो बार अकर की है तो पांच बार अकर नहीं की है, तो अकर होने की probablity क्या है, देखो वो चीज कितनी बार अकर की, दो बार, आउट ऑफ टोटल सेवन लिखेंगे। आउट ऑफ टोटल सेवन क्यों लिखा है सोचो, क्योंकि होने की probablity देखो दो बार अकर किया, पांच बार अकर नहीं किया, तो टोटल कितने हुए सात, उसमें से दो बार वो अकर किया है ना, तो probablity क्या होगी टू बाय सेवन। एक और एग्जांपल देता हूं, अगर मैं आपको ऑड्स इन फेवर दे दूं टू बाई एट। तो अगर मैं आपसे पूछूं probablity निकालो अकर करने की, इसका मतलब क्या होता है, अगर कोई चीज दो बार अकर कर रही है तो आठ बार नहीं कर रही है, तो दो बार अकर कर रही है आउट ऑफ टोटल कितनी बार, दस बार, तो correct answer would be two by ten. ठीक है, तो इसी टॉपिक के मद्देनजर रखते हुए एक क्वेश्चन है हमारे पास, that is odds in favour दिया है, ऑड्स इन फेवर दिया है ऑफ एनी इवेंट, वो इवेंट है टू बाई थ्री, मतलब उसके फेवर की है। तो अगर होने की probablity मैं आपसे पूछूंगा तो वो क्या होगी, देखो होने की probablity, उस इवेंट के अकर करने की probablity would be two by five, क्योंकि वो चीज दो बार हुई, तीन बार नहीं हुई, तो दो बार हुई आउट ऑफ टोटल कितनी बार, पांच बार, तो होने की probablity would be two by five. अब देखो ऑड्स अगेंस्ट दिए किसी दूसरे इवेंट के, किसी दूसरे इवेंट के ऑड्स अगेंस्ट दिए मतलब थ्री बाय सेवन, मतलब उसके not occur upon occur दिया है, right, not occur upon occur, मतलब कोई चीज अगर तीन बार अकर नहीं करती है तो सात बार अकर करती है, तो उसके अकर करने की probablity निकालना चाहूं, एक नया इवेंट एफ, उसके अकर करने की probablity निकालना चाहूं तो वो क्या होगा, सेवन बाय टेन। शाबाश, सात बार वो अकर की, तीन बार वो अकर नहीं की, तो कितनी बार की, आउट ऑफ कितनी बार, सात बार आउट ऑफ दस बार, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे सेवन बाय टेन आ जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब आप लोग को क्वेश्चन में बोला है find the probability that only one of the two events occur, सिर्फ एक इवेंट अकर करना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ कि ई अकर करे एफ ना करे, या या क्या हो सकता है एफ अकर करे ई ना करे, कोई भी एक ही अकर करना चाहिए। ई कर रहा है तो एफ नहीं करना चाहिए, या एफ कर रहा है तो ई नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो ई के अकर करने की probablity देखो क्या है, टू बाई फाइव। एफ के अकर ना करने की probablity देखो, एफ के अकर करने की probablity है सात बाय दस, तो ना करने की probablity तो आपको निकालना आता ही है। किसी भी चीज के होने की probablity अगर पता है तो ना होने की probablity वन में से माइनस करके पता चलता है। तो वन में से सेवन बाई टेन को माइनस कर देंगे, थ्री बाई टेन आएगा। अकर करने की probablity seven by ten, E के अकर नहीं करने की probablity थ्री बाई फाइव हो जाएगी। ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे सिक्स बाई फिफ्टी और ट्वेंटी वन बाई फिफ्टी, तो you get the answer as twenty seven by fifty. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Mister Roy is selected for three separate post. देखो तीन पोस्ट है उसके पास, ए बी सी। ए में उसके सिलेक्ट होने, देर आर थ्री कैंडिडेट्स, देखो तीन कैंडिडेट है, उसको काउंट करके तो उसके सिलेक्ट होने की probablity क्या होगी, वन बाय थ्री। ठीक है, उसके बाद सेकेंड पोस्ट के लिए देर आर फाइव कैंडिडेट्स, तो उसके सिलेक्ट करने की probablity वन बाय फाइव होगी। और थर्ड पोस्ट के लिए देर आर टेन कैंडिडेट्स, तो उसके सिलेक्ट करने की probablity होगी वन बाय टेन। ठीक है, अब आप लोग को बोला है what is the probability that Mister Roy would be selected.
मिस्टर रॉय के सिलेक्ट होने की प्रोबेबिलिटी निकालनी है। देखो बच्चे ना इसमें एक गलती कर लेते हैं। गलती क्या है कि वो लोग ऐसा बोलते हैं सर तीनों बार सिलेक्ट करा दो, A into B into C कर दो और आपका आंसर आ जाएगा। पर ऐसा भी तो हो सकता है कि ए में सिलेक्ट हुआ पर बी में और सी में नहीं हुआ, तो भी तो फाइनली सिलेक्ट हुआ ना। तो देखो ऐसा हो सकता है ए बी सी तीनों में सिलेक्ट हो जाए, या ए में सिलेक्ट हो बी में सी में ना हो, या ए में ना हो बी में हो सी में ना हो, या ए में ना हो बी में ना हो सी में हो। <laughs> राइट, गाना ही बन गया है ये। नेक्स्ट, और एल्स भी कुछ हो सकता है ना, दो में सिलेक्ट हुआ तीसरे में नहीं हुआ, ए में हुआ बी में हुआ सी में नहीं हुआ, ठीक है, एंड सो ऑन। इतना सारा काउंट थोड़ी करने बैठेंगे सर हम, राइट। तो इससे असली, इससे इजी मेथड क्या है वो समझो। मैं क्या कर देता हूं, टोटल में से वो तीनों बार सिलेक्ट नहीं हुआ वो माइनस कर देता हूं, सिंपल है ना। मैंने सारे वो केस हटा दिए जब वो तीनों बार सिलेक्ट हुआ ही नहीं है, तो जो बचे केस होंगे उसमें वो कम से कम एक बार तो सिलेक्ट होगा या सिलेक्ट हुआ होगा। तो वही चीज यहाँ पे करनी है, टोटल है वन, उसमें से ए में सिलेक्ट नहीं हुआ, ए में सिलेक्ट होने की प्रोबेबिलिटी देखो क्या है वन बाई थ्री, तो ना होने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी टू बाई थ्री, बी में ना होने की प्रोबेबिलिटी फोर बाई फाइव, सी में ना होने की प्रोबेबिलिटी नाइन बाई टेन। इसको आप सॉल्व कर लेंगे, you would get your answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे हमने सारे एग्जाम्पल्स किए हैं, एग्जाम्पल्स के साथ हम लोगों ने सारे कंसेप्ट्स को सीख लिया है। ठीक है, कुछ कंसेप्ट्स जैसे कि एक्सक्लूसिव इवेंट्स क्या होते हैं, कहीं पे भी एक्सक्लूसिव इवेंट्स लिखा हो इसका मतलब ऐसे इवेंट्स जिनका इंटरसेक्शन जीरो है, याद रखेंगे इसको हम डिसजॉइंट इवेंट्स भी कहते हैं। कहीं पे भी एग्जॉस्टिव इवेंट्स लिखा हो, एग्जॉस्टिव इवेंट्स ऐसे इवेंट्स होते हैं जिनका यूनियन वन होता है। ठीक है, कहीं पे भी एक्सक्लूसिव एंड एग्जॉस्टिव लिखा हो, कहीं पे भी एक्सक्लूसिव एंड एग्जॉस्टिव लिखा हो तो इसका मतलब होता है उनके इंडिविजुअल प्रोबेबिलिटी का सम वन होता है। मतलब मैं आपको बोलूं ए और बी दो इवेंट्स हैं, वो एक्सक्लूसिव भी है एग्जॉस्टिव भी है, तो उन दोनों का प्लस इक्वल टू वन। तीन इवेंट्स होते तो क्या लिखते, P of A plus P of B plus P of C equal to one. ठीक है, तो ये एक्सक्लूसिव एंड एग्जॉस्टिव की बात हो गई। अगर मैं कहीं पे भी लिखता हूं हमारे इवेंट्स जो है वो इक्वली लाइकली इवेंट्स हैं। इक्वली लाइकली इवेंट्स मतलब उनकी जो प्रोबेबिलिटीज है वो सेम है। जैसे हेड, कॉइन को टॉस करते तो हेड आया, प्रोबेबिलिटी है हाफ। कॉइन को टॉस करते टेल आया, प्रोबेबिलिटी है हाफ। तो वो इवेंट्स जो होते हैं वो हमारे इक्वली लाइकली इवेंट्स कहलाए जाते हैं। ठीक है, अब क्वेश्चंस पे आ जाते हैं फटाफट से। अच्छे सवाल हैं, सारे अच्छे हैं, देखेंगे। हमको बोला what is the probability that of having at least one six from three throws of a perfect die. तो हम लोगों को एटलीस्ट वन का पूछा है। देखो हमने इस चैप्टर के स्टार्टिंग में, इस वीडियो के स्टार्टिंग में सीखा है, एटलीस्ट वन का मतलब होता है टोटल माइनस नन। बोलो याद है ना, टोटल की जगह पे आप क्या लिखते हैं, वन, क्योंकि प्रोबेबिलिटी टोटल वन होती है। तीनों बार सिक्स नहीं आया, मतलब सिक्स नहीं आया, नहीं आया, नहीं आया, तीनों बार सिक्स के नहीं आना चाहिए। तो सिक्स के नहीं आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, देखो जब भी हम डाई थ्रो करते हैं तो सिक्स एक बार आता है ना आउट ऑफ सिक्स, तो सिक्स के नहीं होने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, one by six, one by six, one by six. तो correct answer would be, sorry, six के नहीं होने की प्रोबेबिलिटी, एक बार तो वो आया है तो पांच बार वो नहीं आएगा ना, तो उसकी प्रोबेबिलिटी नहीं आने की लिखनी है five by six, five by six, five by six. तो answer would be one minus five by six का क्यूब। ठीक है, correct answer would be D. Next, a very good question. ठीक है, हमको क्वेश्चन में बोला गया है हमारे पास तीन mutually exclusive and exhaustive events हैं। हमारे पास ऐसे इवेंट्स हैं जो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव भी है और म्यूचुअली एग्जॉस्टिव भी है। तो एक्सक्लूसिव एंड एग्जॉस्टिव इवेंट्स जब भी होते हैं तो मैंने आपको अभी बताया तीनों का इंडिविजुअल प्लस जो होगा वो वन होगा, तीनों का इंडिविजुअल प्लस वन होगा। हमको देखो फाइंड क्या करना है, पी ऑफ बी, और अपने को गिवन क्या है देखो, P of A equal to two times P of B equal to three times P of C, ये दिया हुआ है। ठीक है, तो अभी हम क्या करते हैं, पहले इनको इक्वल कर लेते हैं। मैं ऐसा लिख सकता हूँ ना, P of A two times P of B है, और मैं ऐसा लिख सकता हूँ two times P of B जो है वो three times P of C भी है, जितना आपने को पता है। ठीक है, अब देखो हमको बोला गया है कि फाइंड करके बताओ P of B. Let us assume कि पी ऑफ बी एक्स है, हमने ऐसा कर लिया पी ऑफ बी को एक्स मान लिया। ठीक है, अगर मैं पी ऑफ बी को एक्स मान लेता हूं तो बताओ पी ऑफ ए क्या होगा, बताओ सोचो। अगर मैंने पी ऑफ बी को ही एक्स मान लिया तो इधर एक्स रख दो तो पी ऑफ ए क्या होगा। बहुत लोगों ने मन में पहली बार एक्स बाई टू बोला होगा, है ना, पकड़े गए, एक्स बाई टू नहीं होगा, टू एक्स होगा, क्योंकि देखो पी ऑफ ए दो गुना है पी ऑफ बी का, तो टू एक्स।
अब similarly P of C calculate करेंगे तो बहुत लोग बोलते हैं sir two three x by two, गलत है, टू एक्स बाई थ्री आएगा। देखो कैसे, इधर b की जगह x डाल दो और इधर थ्री पी ऑफ c लिख दो, तो p ऑफ c आ जाएगा टू एक्स बाई थ्री। इन सबको सॉल्व करेंगे आप, सॉल्व करके आप आंसर लाएंगे, you would get the answer as three by eleven. LCM ले लो and you would get the answer as x is equal to three by eleven. मतलब हमारा जो probablity है b का वो है थ्री बाई इलेवन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारे तीन क्वेश्चन है लगातार करने हैं। तो देखो हमारे पास बोला गया है कि दो इवेंट है ए और बी, हमें बताना है कि वो कैसे होंगे, कैसे होंगे, लेट्स सी कैसे होंगे। हमको बोला है P of B zero point three है, तो क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करूं अगर मैं, तो आपको P of B zero point three दिया है। ठीक है, अब देखो P of A but not B, A but not B का मतलब क्या होता है? ए बट नॉट बी मतलब ए तो हो पर बी ना हो। ठीक है, ए तो हो, एक सेकेंड, ठीक है, तो probability of A intersection B complement होता है। हमें अगर कहीं पे भी लिखा हो A but not B calculate करके बताओ, इसका मतलब आपको क्या कैलकुलेट करना है, A intersection B complement, A intersection B complement. अब देखो ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट मतलब होता है P of A minus P of A intersection B. अब देखो ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट आपको क्वेश्चन में पॉइंट फोर दिया है। ये फॉर्मूला कहां से आई, मैंने आपको लेक्चर के स्टार्टिंग में ही बताया था। अब P ऑफ ए लिखना है, P ऑफ ए तो अपने को नहीं पता है, चलो, और इंटरसेक्शन भी नहीं पता। अब देखो क्वेश्चन में क्या दिया है, probability of not A, A के नहीं होने की probablity 0.6 दी है, तो ए के होने की probablity क्या होगी बोलो, 0.4। ठीक है, है ना, वन में से माइनस कर देंगे, तो ये ए जो है ना, इधर ए की जगह पे आप क्या लिख दो, 0.4 लिख दो, तो यहां से आपको इंटरसेक्शन की probablity मिल जाएगी। इंटरसेक्शन की probablity है जीरो। तो बताओ मुझे कि अगर किसी के भी दो इवेंट्स के बीच में जो इंटरसेक्शन है वो अगर जीरो आ जाए, इसका मतलब वो कैसे इवेंट्स है, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स है। तो करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, इसमें हमें यही समझना था कि ए बट नॉट बी का जो मतलब होता है वो ए इंटरसेक्शन बी होता है, ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट होता है। ठीक है, next, a bag contains 12 balls. If a ball is selected at random, what is the probability that it will be a multiple of 5 or 6? ठीक है, तो 12 बॉल्स है हमारे पास। ठीक है, तो इधर ही कर लेते हैं, नीचे आ जाएगा।
हमारे पास 12 बॉल्स है, ठीक है, तो टोटल आउटकम्स कितने हो गए, 12। अब हम लोग को ये बताना है कि probablity की वो मल्टीपल ऑफ 5 और 6 है, तो 12 में से कितने ऐसे नंबर्स हैं जो 5 और 6 के मल्टीपल है, एक 5, एक 10, एक 6, एक 12। There are 4 multiples of 5 और 6। तो फेवरेबल आउटकम्स जो होंगे वो कितने होंगे, 4 होंगे, ठीक है। फेवरेबल आउटकम्स हमारे 4 है। अब हम लोग अगर probablity कैलकुलेट करना चाहें तो probablity would be 4/12, that is 1/3। तो correct answer would be D, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग को। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे क्या गिवन है। Given that for two events A and B, A का वैल्यू गिवन है, बी का वैल्यू गिवन है, यूनियन का वैल्यू गिवन है, ए डैश बी पूछ रहा है हमको। देखो ए गिवन है, बी गिवन है और यूनियन गिवन है, तो उससे हम क्या फाइंड कर सकते हैं, इंटरसेक्शन कैलकुलेट किया जा सकता है। तो देखो क्वेश्चन नंबर 11 पे देखते हैं, हमको यूनियन का फॉर्मूला पता है ना, बोलो बच्चों क्या होता है यूनियन का फॉर्मूला। यूनियन का फॉर्मूला होता है P of A plus P of B minus P of A intersection B। अब यूनियन का फॉर्मूला है 3/4। अब देखो A की जगह पे क्या लिखेंगे, 3/5, B की जगह पे क्या लिखेंगे, 2/3, और आपको इंटरसेक्शन यहाँ पे कैलकुलेट करके बताना है। इंटरसेक्शन को इधर लेके आओ, बाकी उसको उधर भेज दो। तो इंटरसेक्शन जो होगा that would be 3/5 plus 2/3 minus 3/4। आप एलसीएम ले लें, एलसीएम जो आएगा वो आएगा 60, ठीक है। 5 12 जा तो यहाँ पे लिखेंगे 36, फिर 3 के टेबल में 20 जा होता है तो यहाँ पे लिखेंगे 40, 4 के टेबल में 15 जा होता है यहाँ पे लिखेंगे 45, है ना। फिर उसके बाद हम सॉल्व करेंगे तो you would get यहाँ पे 31/60। This is what intersection, right. अब हमको देखो क्या पूछता है, हमको पूछता है P of A dash B बताओ। ए डैश बी मतलब कैसे इवेंट्स होंगे, ये डिपेंडेंट इवेंट्स होंगे, सही बोल रहे हैं एकदम। ए डैश बी मतलब probability of A given that probability of B has already occurred. तो यहाँ पे हम P of A dash B की जगह पे P of A intersection B upon P of B लिख सकते हैं। इंटरसेक्शन की जगह पे लिखेंगे 31/60 और B आपको दिया है 2/3। सॉल्व करते हैं, 31/40 is the answer. तो 31/40 को सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, I guess 0.6775 आ रहा है, तो करेक्ट आंसर जो है वो हमारा डी है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। Next question a good question भाई, मस्त क्वेश्चन है एकदम। देखो हमको बोला है, हमको पी ऑफ ए पता है, हमको पी ऑफ बी पता है, अब आपको गिवन ऑप्शन में से सिलेक्ट करना है कि कौन सा सही ऑप्शन है। देखा जाए तो ये क्वेश्चन बहुत आसान है, बट आपने पहला स्टेप सोच लिया तो ही ये क्वेश्चन आसान है, वरना ये क्वेश्चन आसान नहीं लगेगा। तो क्वेश्चन क्या कहता है हम लोग को, ये गिवन ऑप्शन में से कोई एक इनइक्वालिटी जो है वो सही है कि नहीं वो बतानी है। अब देखो कोई भी एक वेन डायग्राम बनाते हैं हम, कोई भी एक वेन डायग्राम होता है तो कुछ ऐसा बनता है। ये जो बीच की ये मछली है इसको हम कहते हैं ए इंटरसेक्शन बी, है कि नहीं? इसको हम ए इंटरसेक्शन बी कहते हैं ना, सही बात है। अब मैं ऐसा बोल सकता हूं कि ए इंटरसेक्शन बी जो होगा वो हमेशा ए से छोटा ही होगा या ए के बराबर होगा। ये मछली और ये सर्कल एकदम मिल जा सकते हैं, तो जो पूरा इंटरसेक्शन है वो उसके बराबर हो सकता है। कभी ये मछली ये पूरे सर्कल से बड़ी हो सकती है क्या? नहीं। इंटरसेक्शन बोलते हैं ना इसको, तो ए और बी का इंटरसेक्शन ए से ही बड़ा कैसे हो सकता है? तो जो इंटरसेक्शन है वो हमेशा ए से तो छोटा ही होगा, ये मैं बोल सकता हूं। तो देखो मैं क्या कर रहा हूं, मैं लिख रहा हूं P of A intersection B वो तो ए से छोटा ही होगा, ए इंटरसेक्शन बी ए से छोटा ही होगा। अब देखो मैं क्या कर रहा हूं, दोनों साइड डिवाइड कर रहा हूं बी से। दोनों साइड किससे डिवाइड कर रहा हूं? बी से। अगर आप गौर करेंगे ये जो चीज मैंने इधर लिखी है ये क्या है, probability of A dash B है। देखो probability of A dash B तो होता है probability of A intersection B upon probability of B, तो ये ए डैश बी है is less than equal to P of A upon P of B. अब देखो जो ए डैश बी है उसको वही रहने देते हैं, ए की जगह पे अपने क्या लिख लेंगे, देखो ए की जगह पे अपने पी लिख लेते हैं और बी की जगह पे अपने क्यू लिख लेते हैं, तो इधर क्यू लिख देता हूं। तो हमारे पास देखो क्या आएगा, P of A dash B is less than equal to P upon Q, तो correct answer would be A. Next question पे बढ़ते हैं। हम लोग क्वेश्चन में बोला गया है if for two independent events A and B. देखो हम लोग को बोला गया इवेंट्स जो है वो इंडिपेंडेंट है। हमने अभी ही सीखा कि इंडिपेंडेंट इवेंट्स मतलब क्या होते हैं। इंडिपेंडेंट इवेंट्स ऐसे इवेंट्स होते हैं जिनका इंटरसेक्शन उनके इंडिविजुअल मल्टीप्लिकेशन के बराबर हो, ठीक है। तो हम लोग को बोला गया है P of A union B given है two by three, P of A given है टू बाई फाइव और आपको पी ऑफ बी कैलकुलेट करके बताना है। देखो हम लोग क्या कर लेते हैं, पी ऑफ बी को एक्स अज्यूम कर लेते हैं जो हमको फाइंड करना है, ठीक है।
तो हमारा जो P of A intersection B होगा वो क्या होगा, देखो हम लोग को P of A given है, है कि नहीं, टू बाय फाइव गिवन है, तो हम P of A की जगह पे क्या लिख देंगे, टू बाय फाइव। और P of B अपने को क्या गिवन है, नहीं गिवन है, हमने उसको x अज्यूम किया है, तो हम लोग वहां पे x लिख लेते हैं। हमें पता है P of A union B का फॉर्मूला होता है P of A union B is equal to P of A plus P of B minus P of A intersection B। ठीक है, P of A union B की जगह पे हम लिख देते हैं two by three, P of A की जगह पे अपने लिख लेते हैं two by five, P of B की जगह पे अपने ने x उसको अज्यूम किया है तो हम उसकी जगह पे x लिख देंगे, और इंटरसेक्शन की जगह पे लिख देते, देखो इधर फाइंड किया ना टू एक्स बाई फाइव। ठीक है, सॉल्व करते हैं इसको, two by three minus two by five is equals to three x by five. ठीक है, फाइव टू ज़ा टेन, टेन माइनस सिक्स, इधर एलसीएम ले लो देखो, तो ten minus six by fifteen बचेगा और इधर थ्री एक्स बाई फाइव बचेगा, तो four by nine would be the value of x solve करने के बाद। तो करेक्ट आंसर जो है वो हमारा बी हो जाता है। तो यहाँ क्वेश्चन में हम लोग ने इंडिपेंडेंट इवेंट्स की एक बात डिस्कस की है कि उसका इंटरसेक्शन उसके मल्टीप्लिकेशन के बराबर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे आ जाते हैं। हमको प्रोबेबिलिटी ऑफ ए गिवन है, हमको प्रोबेबिलिटी ऑफ बी गिवन है, और अपने को probability of A dash B given है। इसका मतलब ये डिपेंडेंट इवेंट्स की बात कर रहा है। हमने जस्ट सीखा है कि P of A dash B का फॉर्मूला क्या होता है, और इसको पढ़ के पढ़ते कैसे हैं, probability of A given that probability of B has already occurred. ठीक है, A डैश B का फॉर्मूला होगा P of A intersection B upon P of B, बराबर बात है। ठीक है, अब हम लोगों को देखो A डैश B गिवन है, कितना गिवन है A dash B, two by three. हमको इंटरसेक्शन गिवन है, नहीं गिवन है, हमको इंटरसेक्शन को फाइंड करना पड़ेगा, तो हम इंटरसेक्शन निकाल लेंगे। और हमको P ऑफ B भी गिवन है, देखो थ्री बाई फोर। थोड़ा सा सॉल्व करते हैं तो ये थ्री और ये थ्री कट जाएगा, ये फोर को सामने भेजेंगे तो A इंटरसेक्शन B जो होगा वो टू बाई फोर आ जाएगा, that is one by two. ठीक है, हमको P of A intersection B मिल चुका है। अब देखो गौर से क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्वेश्चन में पूछा है find P of B given that A has already occurred. तो हमको क्या फाइंड करना है, find P of B given that A has already occurred, B intersection A upon A।
अब देखो इंटरसेक्शन का फॉर्मूला तो अपने को पता है, इंटरसेक्शन का फॉर्मूला जो है उससे हम लोग ने उसकी वैल्यू कैलकुलेट की है, दैट इज हाफ, और प्रोबेबिलिटी ऑफ ए भी निकाल चुके हैं, that is two by three. Solve करते ही आपको आंसर मिल जाएगा थ्री बाई फोर, तो करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन में बेसिकली बहुत लोगों को एक कॉमन मिसकंसेप्शन होता है, वो क्या होता है वो देखते हैं। हमको बोला गया है it is given that family of two children has a girl. तो कॉमन मिसकंसेप्शन क्या है वो समझाता हूं। पहले तो फैमिली ऑफ टू चिल्ड्रन है, तो दो चिल्ड्रन कैसे हो सकते हैं वो देखो। दो चिल्ड्रन होने के टोटल आउटकम्स कितने बताएंगे। दो चिल्ड्रन होने के टोटल आउटकम्स है, एक तो दोनों बेटे हो बॉय बॉय, एक हो गर्ल बॉय, एक हो बॉय गर्ल और एक हो गर्ल गर्ल। पहला तो हम लोगों को ये दिक्कत लगता है कि सर गर्ल बॉय और बॉय गर्ल एक ही तो बात हुई, एक बेटा एक बेटी, पर नहीं, ये दोनों अलग अलग है क्योंकि गर्ल पहले बॉर्न हुई है और सेकंड वाले थर्ड वाले केस में बॉय पहले बॉर्न हुई है। ठीक है, अब देखो हमको क्या बोला है, ये चीज गिवन है कि फैमिली के पास एक गर्ल है। अब ये क्वेश्चन पढ़ते ही बच्चों को ऐसा लगता है कि पहले गर्ल बॉर्न हुई है, ऐसा नहीं बोला जा रहा है। हमको बोला गया है बस फैमिली में एक गर्ल है। तो अब जो हमारे टोटल आउटकम्स हैं क्वेश्चन के हिसाब से वो चेंज हो जाएंगे। हमको बोला गया है फैमिली में एक गर्ल है, मतलब एक गर्ल ऑलरेडी है, तो गर्ल बॉय हो सकता है, बॉय गर्ल हो सकता है और गर्ल गर्ल हो सकता है। एक गर्ल ऑलरेडी है तो ये तीनों आउटकम्स हमारे पॉसिबल है। फिर अब देखो हम लोगों को बोला गया है find the probability that other child is also a girl. मतलब इनडायरेक्टली क्या कहना चाह रहा है, एक गर्ल तो है पर बाद में भी एक और गर्ल आई है, इसका मतलब टोटल दो गर्ल की प्रोबेबिलिटी पूछा जा रहा है। तो हमारे फेवरेबल आउटकम्स कितने हैं इसमें से देखेंगे, जो हमारे फेवरेबल आउटकम्स है वो है सिर्फ एक, दैट इज गर्ल गर्ल. तो हम लोग प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करना चाहे तो favourable outcomes upon total outcomes लिख देंगे and the correct answer would be C. Next question पे आते हैं। नेक्स्ट दोनों क्वेश्चंस बहुत ही अच्छे सवाल हैं, गुड क्वेश्चंस। देखो हमको क्वेश्चन में बोला गया है कि हमारे पास एक रैंडम वेरिएबल है y जिसकी वैल्यू है माइनस थ्री एक्स प्लस फोर और अपने को स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ x दिया है जो टू है। तो देखो हमको standard deviation of x given है, तो जब भी ऐसे क्वेश्चन आए तो हमको क्या करना है, पहले स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ x देखो क्या गिवन है टू। अब हम लोग को बोला गया है स्टैंडर्ड डेविएशन y का निकालना है। Y में देखो क्या है, माइनस थ्री एक्स है प्लस फोर है, तो हम लोग को क्वेश्चन बनाना पड़ता है। क्वेश्चन बनाना मतलब क्या, हमारे पास तो सिर्फ x है। अब x के साथ हम क्या मल्टीप्लाई करेंगे, देखो हम x के साथ माइनस थ्री को मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो x के साथ माइनस थ्री को पहले मल्टीप्लाई कर दो। अगर मैं सारे वेरिएबल्स को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो स्टैंडर्ड डेविएशन भी माइनस थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा।
अभी ही सीखा है, यहाँ पे सिखाया था मैंने आप लोग को कि स्टैंडर्ड डेविएशन जो है वो आप लोगों को कैसे पता चलता है कि कितने से चेंज होगा। ठीक है, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, ये रहा। ठीक है, अगर हम प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड करते हैं तो स्टैंडर्ड डेविएशन, वेरिएंस और मीन में क्या क्या चेंज आता है, वही चीज़ हम यहाँ पे अप्लाई करने वाले हैं। तो स्टैंडर्ड डेविएशन माइनस थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा, मतलब आंसर आ जाएगा माइनस सिक्स। अब क्वेश्चन में देखो फोर भी है प्लस में, तो हम प्लस फोर कर देंगे। तो स्टैंडर्ड डेविएशन को प्लस करने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो स्टैंडर्ड डेविएशन माइनस सिक्स ही रहेगा। तो मोस्टली बच्चे क्या करते हैं, आंसर माइनस सिक्स लिख के आ जाते हैं, बट हमें पता है कि standard deviation can never be negative. तो हमारा जो स्टैंडर्ड डेविएशन होता है वो कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, इसलिए आंसर अगर माइनस सिक्स है तो उसका मॉड ले लेंगे, मॉड मतलब नेगेटिव वैल्यू को निग्लेक्ट कर देंगे, तो आंसर आ जाएगा सिक्स। तो करेक्ट आंसर आपका बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेम है, इसमें एक गलती जो बच्चे लोग करते हैं वो क्या है, देखो हमको क्वेश्चन में ये दिया है, हम लोग को वेरिएंस ऑफ एक्स गिवन है, हमको वेरिएंस ऑफ वाई कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले जब भी ऐसे क्वेश्चंस आएंगे तो आप लोगों को क्या करना होता है मैं आपको समझाता हूं। जब भी ऐसे क्वेश्चन आएंगे जिसका वेरिएंस कैलकुलेट करना है उसको अकेला कर दो। जैसे हमको वेरिएंस ऑफ वाई कैलकुलेट करना है तो पहले उसको अकेला कर दो। कैसे अकेला करेंगे देखो, हमको two x plus three y plus four is equal to zero, मतलब सेपरेट करना है वाई को। तो कैसे करेंगे देखो, पहले मैं माइनस टू एक्स को उधर लेके जाता हूं, तो क्या वाई अकेला हो गया? नहीं सर, वाई अभी तक अकेला नहीं हुआ है, आपको फोर को भी तो उधर लेके जाना पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूँ, अब फोर को भी उधर लेके जाता हूँ, तो minus two x minus four लिख देता हूँ। क्या अभी वाई अकेला हुआ है? नहीं, स्टिल वाई अकेला नहीं है, हम लोग को थ्री को भी नीचे लेके जाना पड़ेगा। तो हम थ्री को नीचे लेके जाएंगे तो minus two x minus four whole upon three, ये वाई की वैल्यू आ गई। अब अब हम लोग को क्वेश्चन बनाया था ना हमने पिछले क्वेश्चन में, प्रीवियस क्वेश्चन में जैसे हमने क्वेश्चन फॉर्म किया था वैसे यहाँ पे भी करना है। देखो कैसे करेंगे समझा देता हूँ। पहले मैंने सिर्फ y को सेपरेट किया है, y एज अ वेरिएबल को अलग कर दिया है। अब देखो हम क्या कर रहे हैं, हमको क्वेश्चन में बोला गया है वेरिएंस ऑफ x सिक्स है। अब आप वेरिएंस ऑफ y कैलकुलेट करें तो देखो x के साथ क्वेश्चन में क्या है, माइनस टू। तो अगर मैं माइनस टू से हर एक को मल्टीप्लाई कर देता हूं तो वेरिएंस उसके स्क्वायर से मल्टीप्लाई हो जाएगा। फिर क्वेश्चन में देखो माइनस फोर है, तो अगर मैं हर एक वेरिएबल को फोर से सब्ट्रैक्ट कर देता हूं तो वेरिएंस को कोई फर्क नहीं पड़ता है, राइट। माइनस फोर करने से वेरिएंस को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो ट्वेंटी फोर ही रहेगा। उसके बाद अब क्वेश्चन में लिखा है अपॉन में थ्री है, तो वेरिएंस को डिवाइड करने से फर्क पड़ता है, उसके स्क्वायर से डिवाइड हो जाएगा।
तो correct answer would be 24 by nine. अब ये देखो थ्री से कट जाएगा, थ्री एट जा थ्री थ्री जा, तो करेक्ट आंसर जो होगा वो आपका एट बाय थ्री होगा। ठीक है, इस तरीके से आप लोग ऐसे टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। आगे बढ़ जाते हैं, गुड क्वेश्चंस हैं यहाँ पे। अभी देखो क्या है कि मॉड्यूल में आप लोगों को ये सेट से रिलेटेड जो क्वेश्चंस दिए हैं उसमें उनने क्लियरली बोला है कि ये सारे क्वेश्चन फाइव मार्कर क्वेश्चन है, बट कुछ कुछ क्वेश्चंस मुझे ऐसा लगता है जो आपको पता होने चाहिए, जो एग्जाम में आ सकते हैं, तो वो मैंने यहाँ पे लिए हैं। ठीक है, हम लोगों को क्वेश्चन में देखो सबसे पहले क्या बोला है, what is the probability that a leap year selected at random would contain 53 Saturdays। तो पहली बात तो लीप ईयर की करते हैं। लीप ईयर होता क्या है? लीप ईयर एक ऐसा ईयर होता है जिसके अंदर कुल मिला के 366 डेज होते हैं। अगर मैं उसको वीक्स में कन्वर्ट करूं तो क्या होगा, देखो मैं करूंगा 366 को डिवाइड बाय 7, 7 5 जा 35, 2 जा 14 और 2। तो ये डिवाइड करने से हमको क्या पता चला है कि 366 डेज को अगर हम 7 से डिवाइड करते हैं तो बावन हफ्ते आते हैं, 52 वीक्स आते हैं। और ये जो रिमाइंडर है ये क्या दर्शाता है कि 52 वीक्स तो होंगे ही, पर दो दिन एक्स्ट्रा भी होंगे, मतलब 52 वीक्स पूरे पूरे और दो दिन एक्स्ट्रा। अगर हम लीप ईयर की बात करें तो उसके अंदर 52 वीक्स है, इसका मतलब सारे मंडे 52 बार आएंगे, सारे ट्यूसडे 52 बार आएंगे, सारे वेनसडे 52 बार आएंगे, ऐसे करते करते सारे संडे भी 52 बार आएंगे। बराबर बात है, इतना क्लियर हो रहा है, मुझे ये समझ आ रहा है। अब देखो क्वेश्चन में बोला what is the probability that a leap year selected at random would contain 53 Saturdays. तो लीप ईयर 53 सैटरडे अपने अंदर रखेगा, उसका आपको प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करके बताना है। अब देखो 52 सैटरडे तो उसमें होंगे ही, ये फिक्स है क्योंकि लीप ईयर में बावन वीक्स होते हैं। अब ये जो दो दिन हो सकते हैं ये कैसे हो सकते हैं वो निकालते हैं। अब देखो ये जो दो दिन है वो कैसे हो सकते हैं, या तो वो दो दिन मंडे ट्यूसडे होंगे, या तो वो दो दिन ट्यूसडे वेनसडे होंगे, या तो वो वेनसडे थर्सडे होंगे, या तो वो थर्सडे फ्राइडे, या तो फ्राइडे सैटरडे, या तो सैटरडे संडे, या तो संडे मंडे, ऐसे ही तो होंगे। मंडे वेनसडे थोड़ी हो सकते हैं, दो दिन कंजिक्यूटिवली होते हैं ना, तो मंडे वेनसडे तो नहीं हो सकते। तो ये जो दो दिन है ये कैसे कैसे हो सकते हैं, टोटल आउटकम जो होंगे इनके वो सेवन वेज होंगे ना, टोटल आउटकम सात वे होंगे। देखो एक दो तीन चार पाँच छह सात, यस। अब इसमें से सैटरडे कितनी बार आ रहा है वो देख लो, एक इधर आ रहा है और एक इधर आ रहा है। फ्राइडे सैटरडे में सैटरडे आता है, सैटरडे संडे में सैटरडे आता है। तो फेवरेबल आउटकम है दो वेज, क्योंकि एक और सैटरडे चाहिए तो मिला के कुल मिला के 53 सैटरडेज हमारे पास हो जाएंगे। तो हमारा जो प्रोबेबिलिटी होगा वो यहाँ पे आ जाएगा टू बाय सेवन।
ठीक है, तो करेक्ट आंसर जो होगा हमारा यहाँ पे वो बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हम लोग को बोला गया है what is the probability that four children selected at random would have different birthdays. तो सारे के सारे जो चार बच्चे हैं उनकी बच्चों की जो बर्थ डेट्स होनी चाहिए वो हर जगह अलग अलग होनी चाहिए। ऐसा समझ लेते हैं, children child one, child two, child three, child four. तो हमारे पास चार चाइल्ड्स हैं, ठीक है। लेट्स अज्यूम कि भगवान ने उनको ऑप्शन दिया है कि भाई जा तू अपनी बर्थडे सिलेक्ट कर। तो देखो चाइल्ड वन के पास बर्थडे सिलेक्ट करने के ऊपर से बैठा है, देख रहा है मेरे को कौन सी बर्थडे चाहिए। तो हमारे पास कुल मिला के कितनी बर्थडेज सामने पॉसिबल होगी, 365, नॉर्मल ईयर ही मानना है। टोटल ऑप्शंस कितने हमारे पास, 365, आउट ऑफ कितने, 365। तो मैं चाहे उन 365 में से कोई भी बर्थडे सिलेक्ट कर लूं तो चलेगा। लेट्स अज्यूम चाइल्ड वन मैं था और मैंने सिलेक्ट किया कि भाई मुझे 3 नवंबर चाहिए एज माय बर्थ डेट, ठीक है। अब चाइल्ड वन ने अपनी बर्थडे सिलेक्ट कर ली। अब चाइल्ड टू आया है, चाइल्ड टू आया, बोलता है यार अब मेरे पास कितने ऑप्शंस हैं बर्थडे सिलेक्ट करने के। क्वेश्चन बोलता है सबकी बर्थडेज अलग होनी चाहिए। तो अब चाइल्ड टू के पास कितने ऑप्शंस होंगे सामने बर्थडे सिलेक्ट करने के, 364, क्योंकि पहली बर्थडे तो मैं सिलेक्ट कर चुका हूं, राइट। तो सेकेंड चाइल्ड के पास 364 ऑप्शंस होंगे आउट ऑफ 365। सिमिलरली थर्ड चाइल्ड के बाद 363 होंगे और फोर्थ चाइल्ड के पास 362 होंगे। तो correct answer would be 364 into three sixty three into three sixty two upon 365 का क्यूब। मैं ऑप्शंस यहाँ पे नहीं ले पाया हूँ, तो मेरे हिसाब से ऑप्शन ए है, आप चेक कर लेना आपके मॉड्यूल में जो ये आंसर है वो आपका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। Next question are good questions, दोनों के दोनों अच्छे हैं, बस आपको क्वेश्चन पढ़ के समझना है कि क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। देखो क्वेश्चन कह रहा है box contains five white and seven black balls. तो बॉक्स में कितनी बॉल है टोटल, 12 बॉल है, इतना सबको समझ आ रहा होगा, right. Two successive drawns three ball, two successive drawn of three balls are made with replacement without replacement. मतलब ऐसा बोला है कि 12 बॉल सामने पड़ी है, तीन बॉल उठाई साथ में, तीन बॉल उठाई और रख दी, ठीक है, अपने पास, और फिर मैंने तीन बॉल उठाई वापस। तो ये क्या हुआ, विदाउट रिप्लेसमेंट वाला केस हुआ कि मैंने दो बार तीन तीन बॉल उठाई है पर विदाउट रिप्लेसमेंट वापस नहीं डाली, ठीक है। और विथ रिप्लेसमेंट का मतलब क्या हुआ, तीन बॉल उठा के रखी अपने पास, देखा, कलर नोट किया, वापस तीन बॉल अंदर डाल दी, फिर से तीन बॉल उठाई। तो विथ रिप्लेसमेंट मतलब ये होता है, ठीक है। अब देखो हमको क्या बोला है, हमको चाहिए कि पहले हम विथ रिप्लेसमेंट का बात करने वाले हैं, फिर विदाउट रिप्लेसमेंट का बात करने वाले हैं, ठीक है। विथ रिप्लेसमेंट फिर बस ये क्वेश्चन ही समझना है, बाद में तो क्वेश्चन आसान है। हमको बोला है the probability that first draw would produce white balls and second draw would produce black balls. तो जब मैं पहली बार तीन बॉल उठाऊं तो वो तीनों की तीनों जो आनी चाहिए वो क्या आनी चाहिए, व्हाइट आनी चाहिए, ऐसा बोला गया है। तीनों की तीनों व्हाइट आनी चाहिए, और बाद में उठाऊं तो तीनों की तीनों ब्लैक आनी चाहिए। सेम इधर भी तीनों की तीनों व्हाइट चाहिए विथ रिपीटेशन में, विथ विथ रिप्लेसमेंट में, और बाद में ब्लैक आनी चाहिए। तो हमको ऐसा बोला है विथ रिप्लेसमेंट दो बार लिख लिया ना, पहली बार विथ रिप्लेसमेंट है, बाद में विदाउट लिख देते हैं, ठीक है। अब देखो 12 बॉल में से तीन बॉल सिलेक्ट करने के कितने तरीके, हम सबको पता है यार, ये तो बहुत बार अभी हम कर चुके होंगे। 12 में से तीन बॉल सिलेक्ट करने के ट्वेल्व सी थ्री तरीके होते हैं। अब वो तीनों की तीनों बॉल व्हाइट होनी चाहिए, तो देखो व्हाइट बॉल है कितनी, पांच। पांच व्हाइट बॉल में से तीन व्हाइट बॉल सिलेक्ट करने के बोलो कितने तरीके होंगे, शाबाश फाइव सी थ्री तरीके होंगे। अब विथ रिप्लेसमेंट है, हाँ मैंने ये जो तीन बॉल उठाई थी बारह में से तीन उठाई, अंदर कितनी बची, नौ बची। अब ये तीन वापस डाल देता हूं तो अंदर कितनी बची, बारह बची ना फिर से, तो फिर से बारह बॉल बची है अंदर, तो अगेन नीचे ट्वेल्व सी थ्री तो आएगा ही, ठीक है। अब देखो तीन ब्लैक बॉल पड़ी है सामने, तीन ब्लैक बॉल सामने पड़ी है, ब्लैक बॉल है कितनी, सात ब्लैक बॉल्स है, उसमें से तीन बॉल उठाने के कितने तरीके होंगे, सेवन सी थ्री हो गया। बहुत ही आसान सा सवाल है, इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा thirty five by one forty four. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में, इसी क्वेश्चन में हम लोग को बोला गया है विदाउट रिप्लेसमेंट है, मान लो तीन बॉल उठाई, वो तीनों की तीनों व्हाइट होनी चाहिए, तो तरीका तो अभी भी यही होगा, five C three upon twelve C three. तीन बॉल उठाई है, वो तीनों की तीनों व्हाइट होनी चाहिए ना। टोटल बॉल बारह है, बारह में से तीन बॉल लेने के कितने तरीके हैं, twelve C three. White balls कितनी है, पांच, तीन बॉल लेने के कितने तरीके हैं, फाइव सी थ्री, बराबर। तो ऊपर लिखेंगे फाइव सी थ्री, नीचे लिखेंगे ट्वेल्व सी थ्री। अब मैंने बोला गया है विदाउट रिप्लेसमेंट है, विदाउट रिप्लेसमेंट का मतलब क्या होता है, वो जो तीन बॉल आपने ली है उसको लेके अपने जेब में डाल दो, तो अंदर बॉल कितनी बची, बोलो अंदर बॉल कितनी बची है, नौ। अब ये जो नौ बॉल बची है उसमें से तीन बॉल सिलेक्ट करने के कितने तरीके होंगे, बोलेंगे शाबाश, वो तरीके होंगे हमारे कितने, नाइन सी थ्री। अब हमारी ब्लैक बॉल्स कितनी है वो तीन बॉल में, मतलब बाकी नौ बॉलों में से कितनी है, कितनी है, सात है, तो सात में से तीन बॉल उठाने के सेवन सी थ्री तरीके, ठीक है। तो ये बस नीचे ये देखो डिनोमिनेटर में चेंज आ जाएगा अगर हम विदाउट रिप्लेसमेंट का बात करते हैं तो। सॉल्व करेंगे, you would get the answer as thirty five by वन जीरो एट, ठीक है, ये आंसर हो गया आपका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन जो है हमारा वो क्या कहता है, हमारे पास तीन बॉक्स है, हमने तीनों बॉल बॉक्स में से क्या किया है, एक बॉल उठाया है। What is the probability that would be of same colour. तो हम लोग को बोला गया है तीनों बॉल बॉक्स में से एक एक बॉल उठा के लो और तीनों के तीनों जो कलर होने चाहिए वो बॉल के सेम होने चाहिए। तो देखो बॉक्स के पास बॉक्स वन में रेड, व्हाइट और ब्लू, ये तीन तीन बॉल पड़ी है, तीन तीन अलग अलग कलर की बॉल पड़ी है। तीनों कलर सेम होने चाहिए ऐसा बोला है। इसका मतलब क्या होगा कि तीनों के तीनों रेड हो, तीनों के तीनों व्हाइट हो, या तीनों के तीनों ब्लू हो, सही बात है ना। तो देखो क्या हो सकता है, पॉसिबिलिटी क्या है, तीनों रेड बॉल निकाली और, और का मतलब प्लस तीनों की तीनों रेड निकाली, तीनों की तीनों व्हाइट निकाली और मतलब प्लस तीनों की तीनों ब्लैक, ठीक है। तीनों की तीनों रेड बॉल निकालने के कितने तरीके, देखो पहली बॉक्स के अंदर रेड बॉल है कितनी, पांच आउट ऑफ टोटल अठारह। दूसरे बॉक्स में रेड बॉल कितनी है, चार आउट ऑफ टोटल अठारह। तीसरे बॉक्स में रेड बॉल कितनी है, तीन out of total now. I hope so मैं टोटल सही लिख रहा हूं, ठीक है ना, देख लेना, सही है सही है सही। नेक्स्ट, तो अब तीनों वाइट निकालते, देखो अठारह अठारह नौ तो हर बार आएगा, है ना, अठारह अठारह नौ तो आएगा ही क्योंकि टोटल बॉल अठारह अठारह नौ ही रहने वाली है। तीनों वाइट, पहले बॉक्स में कितनी वाइट है, सात, दूसरे बॉक्स में कितनी वाइट है, आठ, तीसरे बॉक्स में कितनी वाइट है, चार। फिर ब्लू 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 के लिए छः छः दो कर देते हैं, इधर छः है, इधर छः और इधर दो है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग आंसर सॉल्व कर सकते हो। ये तुम्हारा फाइनल आंसर, इन सबको प्लस करके आपको फाइनली सी मिलेगा, that is 82 upon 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 729, ठीक है, 82 अपॉन 729। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सी, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट पे आते नेक्स्ट पे आते नेक्स्ट पे आते हैं। हम लोगों को क्वेश्चन में बोला गया है there are two urns, first urn contains three red and five white balls, whereas second urn contains this, a ball is from transferred to second urn, another ball is, ठीक है। हम लोगों को क्वेश्चन में बोला गया, देखो ये क्वेश्चन आने की संभावना बहुत कम है, इस क्वेश्चन को आने की प्रोबेबिलिटी एग्जाम में बहुत कम है, बट मैं आप लोग को एक बार इस क्वेश्चन को करके तो जरूर दिखाना चाहता हूँ, लिया इसीलिए आप स्किप करना चाहे इस क्वेश्चन को, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, तो इस क्वेश्चन में अपने क्या बोला गया है, दो अर्न्स है हमारे पास, दो बैग है। पहली बैग के अंदर देखो क्या है, ये बैग वन, इसके अंदर देखो थ्री रेड बॉल्स है और फाइव वाइट बॉल्स है। अब इसमें से एक बॉल उठा के बैग टू में डाला है, तो देखो अब वो जो एक बॉल उठाऊंगा, या तो वो एक बॉल रेड हो सकती है या तो एक बॉल वो वाइट हो सकती है। उसके रेड होने की probablity क्या है, थ्री बाई एट, और उसके वाइट होने की probablity क्या है, फाइव बाई एट। अब देखो उसको अगर मैं बैग टू में डाल दिया तो अब ये ये बैग वन है, ये बैग टू है, ये भी बैग टू है। तो अब देखो बैग टू में हमारे पास ओरिजिनली कितनी बॉल्स है, चार रेड है और छह वाइट है। अगर उसमें रेड आ गई तो क्या होगा बताओ, पांच रेड और छह वाइट हो जाएगी। और इधर से अगर मैं एक वाइट उठा के इधर डाल देता हूं, रेड कितनी थी चार, वाइट कितनी है छह, तो चार रेड और ये क्या हो जाएगा सात वाइट हो जाएगा। ठीक है, तो यहां से हम लोगों को ब्लैक और वाइट का केस पता चल गया, सॉरी रेड और वाइट का केस पता चल गया कि अगर मैं एक बॉल ट्रांसफर करता हूं बैक टू में तो कितनी बॉल बचेगी बैक टू के अंदर, कितनी बॉल बचेगी बैक टू के अंदर अगर मैं रेड ट्रांसफर करता हूं और वाइट ट्रांसफर करता हूं तो। अब देखो क्वेश्चन में क्या बोला है, अब आप दूसरी बैग में से एक बॉल उठाओ, ठीक है, और बताओ कि वो probablity की वो बॉल रेड होगी। तो यहां से रेड आने की probablity क्या है, देखो यहाँ पे रेड है कितनी बॉल, पांच, वो टोटल कितनी है ग्यारह, इधर रेड कितनी है चार, टोटल कितनी है ग्यारह, ये आ गया। अब देखो जो रेड बॉल आ सकती है उसकी probablity निकालनी है, तो रेड बॉल कैसे कैसे आ सकती है, रेड लेके डालने के बाद वापस रेड आई है ना, पहले रेड डालोगे फिर रेड आएगी, या क्या हो सकता है पहले व्हाइट डालोगे फिर रेड आएगी, है ना। तो देखो क्या हो सकता है, रेड डालने के बाद रेड आए या व्हाइट डालने के बाद रेड आए, है ना, रेड डालने के बाद रेड आए, या क्या हो सकता है व्हाइट डालने के बाद रेड आए। तो रेड के बाद रेड आने की probablity क्या है, पहले रेड डालने की probablity थ्री बाई एट, फिर रेड आने की probablity फाइव बाई इलेवन, और एल्स क्या हो सकता है, पहले व्हाइट डालने की probablity फाइव बाई एट, फिर रेड आने की probablity फोर बाई इलेवन। तो ये पंद्रह, ये बीस, पैंतीस बाई एटी एट तुम्हारा आंसर है, करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, तो ये एक अच्छा सवाल है, रेड डाल के वाइट, सॉरी रेड डाल के रेड आना, वाइट डाल के रेड आना। ठीक है, तो इस तरीके से ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, थोड़ा सा पेड़ बनाते हैं, अच्छा सा इधर डायग्राम बनाएंगे फिर सॉल्व करेंगे, हो जाएगा। है सवाल इजी, बस थोड़ा समझदारी से करेंगे तो आंसर आएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ओ वाओ, गुड क्वेश्चन है। देखो हमको क्वेश्चन में बोला है for a group of students thirty percent, forty percent and fifty percent failed in physics, chemistry and at least one of the subjects. Physics को मैं ए मान लेता हूं, फिजिक्स में फेल होने को, फिजिक्स में फेल होने की probablity को ए मान लिया है, उसकी probablity आपको तीस टका दी है, मतलब पॉइंट थ्री दी है।
बी मान रहा हूं मैं केमिस्ट्री में फेल होने की, तो केमिस्ट्री में फेल हो गए आप अगर, तो उसकी जो probablity है वो आपकी पॉइंट फोर है, ठीक है। And at least one of the two subjects respectively में पचास टका दिया है। अब यार ये at least one of the two subjects का मतलब तो सर आपने सिखाया था एट टोटल माइनस नन, ये सिखाई थी मैंने आप लोग को। कभी भी एटलीस्ट वन लिखा होगा तो हम क्या करेंगे, टोटल आउटकम में से नन वाला माइनस कर देंगे। पर जब भी ऐसे टाइप के क्वेश्चन आए जहां पे वेन डायग्राम बन सकता है, तो इसका मतलब होता है एटलीस्ट वन के दो मीनिंग है, एक तो टोटल माइनस नन और दूसरा जो मीनिंग होता है वो होता है ए यूनियन बी। अब आपको खुद से सवाल पूछना है कि क्या मैं इधर टोटल माइनस नन लगा सकता हूं। अगर आपके अंदर से जवाब आए कि नहीं भाई नहीं लगा सकते हैं, इसका मतलब आपको क्या लगाना है, यूनियन लगाना है। तो एटलीस्ट वन दिया है मतलब आप लोग को यूनियन दिया है इन दोनों का, ए यूनियन बी गिवन है। वो कितना गिवन है, ए यूनियन बी कितना गिवन है, पचास टका गिवन है। अब देखो हम लोग इससे क्या फाइंड कर सकते हैं, इंटरसेक्शन फाइंड कर सकते हैं। इंटरसेक्शन मतलब जो दोनों में फेल हुए। इंटरसेक्शन की फॉर्मूला हमें पता है, P of A plus P of B minus P of A union B. गौर करेंगे मैं ए यूनियन बी का ही फॉर्मूला लिख रहा हूं, बस इंटरसेक्शन को इधर और यूनियन को इधर, ठीक है। तो 0.3 प्लस 0.4 माइनस 0.5 0.2, तो ये इंटरसेक्शन की probablity आ चुकी है। अब क्वेश्चन क्या बोलता है, what is the probability that he passed in physics if it is known that he failed in chemistry. तो अब जब भी ऐसे क्वेश्चन आए, ये डिपेंडेंट इवेंट्स का क्वेश्चन है। कैसे पता चलता है कि सर ये कोई भी इवेंट का जो क्वेश्चन है वो डिपेंडेंट का है कि नहीं है? डिपेंडेंट इवेंट के क्वेश्चंस को पता लगाने का सबसे पहला तरीका यही है और इकलौता तरीका यही है कि अगर आपको कभी भी बोल दिया जाए कि ये पर्टिकुलर इवेंट की probablity निकाल के बताओ, पर ये इवेंट ऑलरेडी अकर कर चुका है, ठीक है, ए के इवेंट के अकर करने की probablity कैलकुलेट करके बताओ given that B has already occurred. Movie theatre में पॉपकॉर्न खाने की probablity कैलकुलेट करके बताओ गिवन that कि आप मूवी थिएटर में हो। ऐसा तो किसी एक चीज की probablity कैलकुलेट करने को बोलेंगे और बोलेंगे कि कोई एक चीज पहले ही हो चुकी है। जिसकी probablity कैलकुलेट करने को बोलते हैं ना, उसको पहले लिखना होता है और जो गिवन होता है उसको बाद में लिखना होता है। पढ़ते हैं क्वेश्चन में क्या बोला है। क्वेश्चन कहता है कि probablity निकाल के बताओ कि वो फिजिक्स में पास हुआ है। पास हुआ है मतलब मैं ए कॉम्प्लीमेंट लिखूं ना, इधर ए नहीं लिख सकता हूं क्योंकि ए तो मैंने क्या माना है, फेल। तो पास मतलब ए का कॉम्प्लीमेंट गिवन that B has already occurred. इसका फॉर्मूला हमें बहुत अच्छे से पता है। ऊपर दोनों का इंटरसेक्शन लिखो, नीचे जो बाद में लिखा है उसको लिखो। इसका भी फॉर्मूला पता है, ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी। मैं मानता हूं आप मेरे साथ बने हैं, आप मेरे साथ सारी फॉर्मूलाज लिखे हैं, तो फटाफट से पेज पलटा के देखेंगे। ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी का जो फॉर्मूला है, स्टार्टिंग में ही लिखवाया था जब वेन डायग्राम बनाया था तब, थर्ड या फोर्थ क्वेश्चन में बताया होगा। तो ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी ये आपको फाइंड करना है, तो ये क्या होगा, P of A complement intersection B, P of B minus intersection upon P of B. अब सारी वैल्यूज यहाँ पे पुट कर देंगे। पी ऑफ बी आपको कितना गिवन है, पॉइंट फोर दिया हुआ है, इंटरसेक्शन आपने कैलकुलेट किया पॉइंट टू और पी ऑफ बी पॉइंट फोर, तो आंसर है point two upon point four, one by two. ठीक है, तो करेक्ट आंसर आपका वन बाई टू होगा। This is your answer. इस तरीके से आप ये क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। शाबाश शाबाश शाबाश। आगे बढ़ते हैं। वाओ क्वेश्चन है, कितने अच्छे सवाल दिए हैं मैंने मॉड्यूल ने, हमने। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 17 पे आ जाते हैं। क्वेश्चन 17 क्या कहता है, एक्स और वाई स्ट्रेट लाइन में रहते हैं with six other people. Total people कितने हुए, एक्स वाई और 6, टोटल हुए 8। 8 लोग आपस में लाइन में खड़े रहना चाहते हैं, कितने तरीकों से खड़े हो सकते हैं बोलो? 8 people can arrange themselves in 8 factorial ways. तो अगर हम टोटल वेज कैलकुलेट करना चाहें तो वो 8 फैक्टोरियल होंगे। अब फेवरेबल आउटकम्स निकालना है, फेवरेबल आउटकम्स निकालना चाहोगे आप तो फेवरेबल आउटकम्स कैसे निकालोगे? देखो हमको बोला गया what is the probability that there are 3 persons between them. X और वाई के बीच में 3 लोग होने चाहिए, कंपलसरी फिक्स। सोचना पड़ेगा, तो सोचते हैं। देखो एक्स फिर 3 लोग फिर वाई, टोटल लोग हैं 8। ऐसा हो गया, ऐसा हो सकता है। अच्छा एक और भी चीज तो हो सकती है कि एक्स आगे आ जाए, वाई भी आगे आ जाए और ऐसा कुछ हो जाए। एक और चीज हो सकती है सर, एक्स थोड़ा और आगे आ जाए, 3 जगह छोड़ के वाई बैठे। एक और चीज हो सकती है सर, एक्स थोड़ा और आगे आ जाए, 3 जगह छोड़ के वाई बैठे। इससे ज्यादा कुछ हो सकता है? नहीं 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 नहीं। हाँ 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 हाँ, क्या हो सकता है बोलो? एक्स और वाई है तो उसको इंटरचेंज करके वाई और एक्स भी तो लिख सकते हैं। एक्स और वाई लिखने के बाद इंटरचेंज कर दो, वाई एक्स लिख दो, ये भी तो पॉसिबिलिटी है। तो इसी की डबल, ये जितनी भी पॉसिबिलिटी लिखी है इसका डबल, क्योंकि एक्स वाई बैठे हैं तो वाई एक्स भी तो हो सकते हैं, बराबर है। तो एक्स वाई बैठे हैं, वाई एक्स भी हो सकते हैं। देखो जो पहला वाला क्वेश्चन है उसमें हमने एक्स और वाई को बिठा दिया। अब उसके अलावा कितने लोग हैं? उसके अलावा 6 लोग हैं। देखो 1 2 3 4 5 6, 6 लोग हैं। ये 6 लोग आपस में कितने तरीकों से अरेंज कर सकते हैं बताएंगे।
ये छह लोग आपस में कितने तरीकों से अरेंज कर सकते हैं? 6 फैक्टोरियल। ये छह लोग छह फैक्टोरियल, ये छह लोग छह फैक्टोरियल, छह फैक्टोरियल। छह फैक्टोरियल कितनी बार लिखा है? चार बार लिखा है। और इंटू टू करना मत भूलना। इंटू टू क्यों किया है? एक्स वाई पहले एक्स बैठा बाद में वाई बैठा, ऐसा भी तो हो सकता है कि वाई पहले बैठे एक्स बाद में बैठे, तो उल्टा भी पॉसिबल है, इसलिए इंटू टू कर रहे हैं। ठीक है, तो six factorial into four into two बराबर है, ये आपके फेवरेबल आउटकम्स होंगे। अब अगर आप probablity निकालना चाहो तो फेवरेबल आउटकम्स की जगह सिक्स फैक्टोरियल इंटू एट लिख दो और इधर एट फैक्टोरियल लिख दो, आंसर वन बाय सेवन आएगा भाई, आएगा, बोलो आएगा कि नहीं आएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं आगे। अच्छा सवाल है, हाँ देख लेंगे अच्छे से, स्क्रीनशॉट लेने का मौका दे रहा हूं। लिखो, स्क्रीनशॉट मत लो, लिखो। स्क्रीनशॉट कभी देखते ही नहीं है हम फोन खोल के, कुछ लोग देख लेते हैं, मैं आपको उतना बेनिफिट ऑफ डाउट दे देता हूँ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। हम लोग को बोला गया है पी ऑफ ए गिवन है हमको, पी ऑफ बी गिवन है हमको, इंटरसेक्शन गिवन है हमको, A complement slash B complement निकालना है। आसान सवाल है, तो P of A complement slash B complement निकालना है। फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, लिखवाई है A complement intersection B complement upon B complement. बोलो ये कौन सा लॉ है जो ऊपर लिखा है, कौन सा लॉ है, कौन सा लॉ है? डी मॉर्गन्स लॉ है। डी मॉर्गन्स लॉ को कैसे लिखते हैं? ए यूनियन बी का होल कॉम्प्लीमेंट। ठीक है, तो इसका फॉर्मूला होता है one minus A union B और बी कॉम्प्लीमेंट मतलब वन माइनस बी। अब देखो हमको ए यूनियन बी दिया है क्या? नहीं दिया है, बहुत मेहनत करा रहे हैं भाई। ए यूनियन बी नहीं दिया है तो पहले ए यूनियन बी निकालना पड़ेगा। ए यूनियन बी निकालने का तरीका भी आपको आता है, कोई टेंशन का बात नहीं है, बच्चे बहुत होशियार हैं। P of A plus P of B minus P of A intersection B. A union B अगर आपको कैलकुलेट करना है, ए दिया है हाफ, बी दिया है वन बाय थ्री और इंटरसेक्शन वन बाय फोर। ए दिया है हाफ, बी दिया है वन बाय थ्री, इंटरसेक्शन दिया है वन बाय फोर। एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम आएगा ट्वेल्व, ये छः इधर, ये चार इधर, ये तीन इधर, छः चार दस माइनस तीन, सात बाय बारह, ये आपका यूनियन हो गया वन माइनस सात बाय बारह। और बी की वैल्यू आपको क्वेश्चन में देखो गिवन है वन बाय थ्री है, तो वन माइनस वन बाई थ्री, इधर आएगा फाइव बाई ट्वेल्व, इधर आएगा टू बाई थ्री। सॉल्व कर लेंगे, you would get the answer as five by eight, correct answer C है। ठीक है, देख लेंगे करेक्ट आंसर, इसको सॉल्व करके फाइव बाई एट आता है, that is option number C. ठीक है, स्क्रीनशॉट लिख लो, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, ये क्वेश्चन हमारा पहला क्वेश्चन था इस लेक्चर का, पहला क्वेश्चन सेम वैसा ही क्वेश्चन है, फट से कर लेंगे। वन टू फोर सिक्स, चार लोग हैं, चार लोगों से टोटल कितने तरीके के ऑप्शन बन सकते हैं? फोर फैक्टोरियल मतलब ट्वेंटी फोर नंबर्स बन सकते हैं। हमको बोला है व्हाट इज द probablity कि वो फोर से डिविजिबल होना चाहिए। फोर से डिविजिबल होने के लिए आपको फेवरेबल आउटकम्स निकालने होंगे। फेवरेबल आउटकम्स निकालना सिखाया है ना, सिखाया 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 पहली बार, पहली पहली वीडियो में, मतलब पहले पहले क्वेश्चन में, कि हमको ये देखना होता है कि लास्ट के दो डिजिट फोर से डिविजिबल होने चाहिए। तो अब ऐसे कौन से नंबर है, देखो वन के साथ टू लिख सकता हूं, वन के साथ फोर नहीं लिख सकता, वन के साथ सिक्स लिख सकता हूं, टू वन नहीं लिख सकता, टू फोर जरूर लिख सकता हूं, टू सिक्स नहीं लिख सकता, four one four two four six six one six two six four लिख सकता हूं। तो अगर मैं दो नंबर को बिठा चुका हूं चार में से, तो बचते कितने हैं, दो, और इधर कितना बचेगा, एक, दो एक दो एक दो एक। तो यहां से आएगा दो वे दो वे दो वे दो वे। टोटल वेज काउंट करेंगे कितने हैं, two plus two plus two plus two, total ways हो गए आठ। ठीक है, अब हम लोग को probablity कैलकुलेट करके बतानी है। probablity होगी आठ बाय चौबीस, एक बाय तीन। आप गौर करेंगे मैं ऐसे कट करता हूं ना, वन और टू को बिठा के कट करता हूं। मैं ये मेक श्योर करना चाह रहा हूं कि आप वन और टू को भी मल्टीप्लाई ना कर दें, क्योंकि अगर आप वन और टू को भी मल्टीप्लाई कर देंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा। Two into one into one into two करेंगे तो गलत आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो वन और टू आपने फिक्स कर दिया, उसको बिठा के कट करके हटा दो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं आगे। ठीक है, ट्वेंटी टू पे आ जाते हैं। हम लोग को बोला गया है probability that there is at least one error, उसका probablity गिवन है। ठीक है, और हमको expected number of correct statements पूछी है। तो देखो, अब देखो एटलीस्ट वन का मतलब क्या होता है, टोटल माइनस नन, जिसमें कोई भी एरर नहीं है आपसे वो पूछा है, है ना। आपसे करेक्ट स्टेटमेंट पूछी है, मतलब जिसमें कोई भी एरर नहीं है, मतलब आपसे ये नन वाला पूछा है, नो एरर। तो नो एरर निकालना चाहोगे तो आप क्या कर दोगे, नन में से टोटल माइनस एटलीस्ट कर दोगे। अब देखो टोटल स्टेटमेंट कितनी है, साठ सत्तर नब्बे, साठ सत्तर नब्बे, तो कितना होता है वो दो सौ बीस होता है मेरे हिसाब से, साठ और सत्तर एक सौ तीस और नब्बे दो सौ बीस। हाँ, उसमें से अगर आप एटलीस्ट माइनस कर दो, जो भी एटलीस्ट वन वाला केस है वो माइनस कर दो, तो आपको नो एरर वाला मिल जाएगा।
क्वेश्चन फिर से पढ़ो, देखो हमको बोला गया है expected number of correct statements, ऐसी स्टेटमेंट्स जो करेक्ट है, एटलीस्ट वन एरर का probablity गिवन है, एटलीस्ट वन मतलब बोलेंगे टोटल माइनस नन होता है, सर ने सिखाया है, है ना। नन मतलब नो एरर, उसका वैल्यू उसका probablity आपको कैलकुलेट करना है। नन को इधर भेजो, total minus at least one को उधर। टोटल हमारे कितने लोग हैं? 220। अब एटलीस्ट वन, देखो ए के पास थी 60 स्टेटमेंट, उसमें से उसने 0.2 स्टेटमेंट्स में एरर लाया, मतलब कितनी स्टेटमेंट्स में एरर लाया, इसको टू बाय टेन, बारह स्टेटमेंट में एरर लाया है वो। बी के पास कितनी स्टेटमेंट्स है? 70, उसमें से कितने में एरर बनाया उसने? 0.3 में, मतलब 21 स्टेटमेंट में वो एरर लाया है। सी के पास थी 90 स्टेटमेंट, सही बात है ना यार, एरर करने की probablity सबसे कम है तो ज्यादा स्टेटमेंट उसी को देंगे, 0.1 तो आएगा 9। तो टोटल कितने आए जिसमें एरर है, एटलीस्ट एक एरर है, ऐसी टोटल कितनी स्टेटमेंट्स है? 42। तो ऐसी कितनी स्टेटमेंट्स होगी जिसमें एरर होगा ही नहीं, ऐसी कितनी स्टेटमेंट होगी जिसमें एरर होगा ही नहीं? 1 7 8। ठीक है, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। बहुत लोगों को ये क्वेश्चन नहीं समझ आता, हम एडिशनल पे आ गए अभी। एडिशनल का क्वेश्चन नंबर 22 है ये। हमको ये क्वेश्चन बहुत लोगों को समझ नहीं आता, बहुत आसान है। हमको बोला गया है कौन सी डिफाइन करती है probablity को, कौन सी प्रोबेबिलिटीज probablity के सैंपल स्पेस को डिफाइन करती है। एकदम बेसिक का सवाल है ये। ये बात है कि ये ये चेक करना चाहता है। हमें पता है ना कि टोटल probablity क्या होती है। टोटल probablity हमेशा वन होती है। जो ऑप्शन में जिस ऑप्शन का टोटल वन आता है वो तुम्हारा आंसर है। तो टोटल वन देखो क्या इस ऑप्शन का आएगा? नहीं आएगा। क्या इस ऑप्शन का आएगा? नहीं आएगा। इस ऑप्शन का टोटल आ रहा है one, zero plus one by three plus two by three, one. ठीक है, तो correct answer is B. Next question में बोला है the conditional probability of an event B on the assumption that another event A has already occurred. देखो मैंने अभी सिखाया है किसी भी चीज की probablity को कैलकुलेट करना हो गिवन दैट, कहीं पे भी ऐसा लिखा हो ना गिवन दैट, तो मतलब कैसे इवेंट्स है, डिपेंडेंट इवेंट्स है। तो कहीं पे भी ऐसा लिखा है given that one has already occurred या ए हैज ऑलरेडी अकर्ड, तो उसकी probablity निकाल के बताओ। तो हमें पता है जो इवेंट हो चुका है उसको हम पहले लिखते हैं, जो सॉरी जो जिसकी probablity अपने को फाइंड करनी है उसको पहले लिखते हैं, जो गिवन होता है हम उसको बाद में लिखते हैं, और इसका फॉर्मूला होता है P of A intersection B upon P of B. अब है ना मॉड्यूल ए इंटरसेक्शन बी को ए बी की तरह भी रिप्रेजेंट करेगी और ए यूनियन बी को ए प्लस बी की तरह भी रिप्रेजेंट करेगी, तो कंफ्यूज नहीं होना है। तो ए बी को मैं ए बी की तरह लिख देता हूं, हम्म, तो करेक्ट आंसर देखो क्या हो जाएगा, आपका आंसर होगा, हाँ, क्या होगा, पी ऑफ, हम लोग को बोला गया है probability of an event B, तो बी पहले आना चाहिए, तो ये तो गया। अच्छा मैंने गलती करी ना, ये इधर इधर ए आएगा, ठीक है, जो चीज बाद में लिखी होती है उसको डिनोमिनेटर में भेजते हैं, तो करेक्ट आंसर आपका ए हो जाएगा। ये तो दोनों ऑप्शन गए ना, क्योंकि ए तो पहले लिख ही नहीं सकते, बी को पहले लिखना है। Next, the expected number, expected number मतलब क्या, याद करो करो, एक्सपेक्टेड नंबर का मतलब होता है मीन। शाबाश, मीन कैलकुलेट करने का एक इजी ट्रिक दिया था, बताओ ट्रिक क्या थी? ट्रिक, ट्रिक एनपी, ठीक है, N is the number of times the experiments was occurred, P is the success का प्रोबेबिलिटी। कितनी बार एक्सपेरिमेंट को अकर करवाया गया है यहाँ पे? 100 बार। किसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है? हेड्स की। हेड्स के अकर करने की प्रोबेबिलिटी क्या है? हाफ। तो आप इधर एन की जगह पे 100 लिख दो और इधर हाफ लिख दो, करेक्ट आंसर 50 आ जाएगा। ऑप्शन उई हटो, रफ ही नहीं हो रहा, हो जा भाई, हो गया। तो ऑप्शन कौन सा है? B is the correct answer. Next, odds in favour, odds against सिखा चुका हूं मैं, आप जल्दी जल्दी करेंगे। ऑड्स इन फेवर है three is to seven, odds in favour three is to seven है, तो किसी भी चीज के होने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी? तीन बाय दस होगी। मैं 3 बार वो चीज अकर करी है, 7 बार वो चीज अकर नहीं करी है। मैं आपसे प्रोबेबिलिटी पूछता हूं अकर करने की, तो आप बोलोगे 3 बार अकर की आउट ऑफ टोटल 10 बार, तो थ्री बाय टेन। दूसरे वाले की ऑड्स अगेंस्ट दिए हैं, ऑड्स अगेंस्ट कितने हैं? थ्री बाय फाइव, मतलब मैं 3 बार अकर नहीं करता हूं अपॉन 5 बार अकर करता हूं, तो अकर करने का प्रोबेबिलिटी निकालो, कितनी बार अकर किया, कितनी बार? 5 बार, आउट ऑफ टोटल कितना? 3 बार अकर नहीं किया बोलो, 5 बार अकर, 3 बार अकर किया, 5 बार अकर नहीं किया, तो टोटल कितने आउटकम्स हुए? 8। तो अकर करने की प्रोबेबिलिटी हो गई पांच बाय आठ। 3 बार अकर नहीं किया, 5 बार अकर किया, ठीक है, तो अकर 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 फाइव बाई एट आएगा, ठीक है, होने की प्रोबेबिलिटी फाइव बाई एट। ये नॉट अकर है, ये अकर है, बराबर। तो अकर करने की प्रोबेबिलिटी 5 है, आउट ऑफ टोटल 8। 2 सेकंड के लिए तो मैंने आपको ही कंफ्यूज कर दिया, नहीं, ठीक है। The probability that both pass, E भी पास हो गया, एफ भी पास हो गया। ई के पास होने की प्रोबेबिलिटी थ्री बाई टेन है, एफ के पास होने की प्रोबेबिलिटी फाइव बाई एट है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा three by sixteen. Option D is the correct answer. Next question पे आगे बढ़ते हैं। हमको बोला गया है probability of horse A winning the race is 1 by 6, probability of horse B winning the race is 1 by 4, probability that one of the horses will win.
ये गुमराह करने वाला क्वेश्चन है। कुछ ज्यादा दिमाग वाले बच्चे ऐसा करते हैं, A B complement plus B A complement, जो कि गलत है इस केस में, ऐसा नहीं करना होता है। क्योंकि देखो अगर हॉर्स ए जीत गया तो पक्की बात है ना बी हॉर्स हार गया है। तो इन शॉर्ट ये ऐसा बोल रहा है कि probablity निकाल के बताओ एक हॉर्स जीता है, भाई जीतेगा एक ही घोड़ा ना, तो क्या करना है, बस दोनों की probablity को प्लस करना है, या ए जीता या बी जीता, या ए जीतेगा या बी जीतेगा, क्योंकि अगर ए जीता है तो ये तो पक्की बात है कि बी हारा होगा, तो बी हारा ही है, पक्की बात है, उसको जाने दो, ए जीता है तो ए के जीतने की probablity क्या है, वन बाय सिक्स, बी के जीतने की probablity क्या है, one by four, LCM twelve, five by twelve is the answer. ठीक है, अब probability that none of them will win, दोनों नहीं जीते, दोनों हार गए, दोनों को हारना है तो दोनों हारेंगे। तो देखो पांच बाय बारह केसेस में वो लोग कोई ना कोई जीत रहा था ना, तो लूज के केस कितने होंगे, सात बाय बारह की, दोनों में से कोई ना कोई तो हार ही रहा होगा, तो सात बाय बारह आ जाएगा आपका करेक्ट आंसर। देखो घोड़ा ए जीतने का probablity वन बाय सिक्स, घोड़ा बी जीतने का probablity वन बाय फोर, दोनों ही हार गए तो पूरे में से दोनों को हटा दो, तो पूरे probablity वन में से फाइव बाय ट्वेल्व को सब्ट्रैक्ट करके आपका आंसर सेवन बाय ट्वेल्व आ जाएगा। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। देखो हमको क्वेश्चन में बोला गया है probability of winning of a person is six by eleven और जीतने के बाद उसको सेवेंटी सेवन रुपीज मिलते हैं। हमको एक्सपेक्टेशन निकालनी है कि उसको कितना पैसा मिलेगा। ठीक है, तो उसको या तो सेवेंटी सेवन मिलेगा या तो कुछ नहीं मिलेगा। probablity डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बना रहा हूं मैं इधर। सेवेंटी सेवन मिलने की probablity है सिक्स बाई इलेवन, कुछ भी ना मिलने की probablity कितनी होगी, फाइव बाई इलेवन। तो अगर हम probablity टोटल मतलब मीन कैलकुलेट करना चाहते हैं ना, एक्सपेक्टेशन कैलकुलेट करना चाहते हैं, तो वो होगा sigma P I X I expectation. ठीक है, तो sigma P I X I, तो देखो क्या करोगे, पहले probablity लिखोगे into seventy seven P I X I plus P I five by eleven into zero, तो करेक्ट आंसर इलेवन सेवन जा सेवन सिक्स जा फोर्टी टू रुपीज आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमको दो ही क्वेश्चन बचे हैं। अब हमारे को क्वेश्चन में बोला गया है in a class forty percent students read maths. हमारी क्लास में फोर्टी परसेंट स्टूडेंट्स मैथ्स पढ़ते हैं और ट्वेंटी फाइव परसेंट बायोलॉजी पढ़ते हैं, fifteen percent maths and biology both पढ़ते हैं। ऐसे क्वेश्चंस का सबसे बढ़िया तरीका क्या है?
बढ़िया तरीका क्या है? बढ़िया तरीका कोई नहीं है, हम लोगों को एकदम इजी क्वेश्चन है, मेरे को लगा थोड़ा हार्ड वाला सवाल आ गया है। देखो, one student is selected at random, find the probability that he reads maths if it is known that he reads biology. तो हम लोग को probablity कैलकुलेट करनी है कि वो मैथ्स पढ़ता है, इसको फाइंड करना है। गिवन दैट क्या है, वो बायोलॉजी भी पढ़ता है, तो गिवन दैट बायो। जब भी गिवन दैट के क्वेश्चन आते हैं, किसी की probablity फाइंड करनी है, गिवन दैट कोई पहले ही अकर कर चुका है, हमेशा क्या करना है, डिपेंडेंट इवेंट्स का फॉर्मूला लगाना है। जिसकी probablity फाइंड करनी है उसको पहले लिखेंगे, जो गिवन है उसको बाद में लिखेंगे, ठीक है। तो फाइंड करनी है एम की probablity, गिवन है बी, इसका फॉर्मूला हमें पता है M intersection B upon probability of B. Biology कितने लोग पढ़ते हैं, देखो कितने कितने कितने, पच्चीस टका, तो लिखेंगे पच्चीस पॉइंट टू फाइव, ठीक है, probablity है। कितने लोग हैं जो मैथ्स भी पढ़ते हैं और बायोलॉजी भी पढ़ते हैं, पंद्रह टका लोग हैं, तो पॉइंट वन फाइव लिखेंगे। सॉल्व करेंगे, correct answer would be three by five. बराबर बात है, बराबर है, ठीक है, शाबाश। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, सेम क्वेश्चन है, पढ़ लेता हूं, सेम क्वेश्चन है। Probability that he reads biology if he reads maths. तो आपको क्वेश्चन में बोला गया है कि उसके बायोलॉजी पढ़ने की probablity निकालो गिवन दैट कि वो मैथ्स भी पढ़ता है। तो अब इस बार उल्टा पूछा है, बायोलॉजी पढ़ने की probablity को फाइंड करना है गिवन दैट कि वो मैथ्स पढ़ता है। जिसको फाइंड करते हो उसको पहले लिखना है, मन में बोल लो दो तीन बार, जिसको फाइंड करते हो उसको पहले लिखना होता है। उसके बाद इसको सॉल्व करेंगे तो probability of B intersection M upon probability of M, दोनों का इंटरसेक्शन पंद्रह टका है और पॉइंट वन फाइव लिख देता हूँ और टका हटा देता हूँ, ठीक है। और मैथ्स की जगह पे आप क्या लिखेंगे, फोर्टी परसेंट लिखेंगे। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री बाई एट। तो करेक्ट आंसर इज सी, ठीक है, क्वेश्चन खत्म। तो इसी के साथ मैंने आप लोगों के लिए जो भी probablity के अच्छे सवाल हो सकते थे वो मैं यहाँ पे नोट डाउन करके ले आया था। आई होप सो कि आप लेक्चर के एंड तक बने रहे होंगे, आपने नोटबुक पेन लेके सारी चीजें लिखी होंगी और जो भी कंसेप्ट्स हैं मैंने उसको आपको शॉर्ट में इधर समझाया है विथ क्वेश्चन। तो कंसेप्ट्स तो क्लियर हुए क्योंकि हम वो समझे, समझने के बाद हमने उससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी किए तो हम और अच्छे से समझ गए। अगर हम ये सब समझ गए तो हमारा एग्जाम तो भाई बढ़िया ही जाने वाला है, ठीक है। तो आई होप सो हम लोग अच्छे से probablity पढ़ लिए हैं एंड आपका probablity का अच्छा प्रिपरेशन भी हो गया है। तो इसी के साथ हम हमारी आज की क्लास को समाप्त करेंगे। हैप्पी Learning, पढ़ते रहे, मेहनत करते रहे और अच्छे मार्क्स लाते रहे। Thank you so much.